Hi, good morning everyone. Myself CA Chetan Mantri from Vidyodaya Classes Indore. I welcome you for our very first lecture of CA Inter GST. चलिए आपके सिलेबस को देख लेते हैं हम। आपके सिलेबस के यहाँ दो पार्ट हैं। First part consist of direct taxes, that is income tax, and second part is GST. Marks wise बात करें तो आपके लिए ये है 60 मार्क्स का और ये है 40 मार्क्स का। 60 मार्क्स, 40 मार्क्स, ओके। चलिए अब इसमें भी एमसीक्यूज है हमारे पास। अभी कितने परसेंट के? 30% के एमसीक्यूज हैं, तो 30 मार्क्स तो चले गए आपके एमसीक्यूज में। अब डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स में बहुत बार आप लोग डायरेक्ट टैक्स ऑलरेडी पढ़ चुके होते हो, फिर भी मैं एक बार कुछ चीज़ें बेसिक से वापस बताना चाहूँगा। सबसे पहला है हमारे पास, वो है definition of tax. What do you mean by tax? तो हम इसके लिए तीन वर्ड्स यूज कर सकते हैं। पहला, it is a compulsory payment. बोलो ये कंपलसरी है कि ऑप्शनल है? It is a compulsory payment. बोलो कंपलसरी कि ऑप्शनल? इच्छा हुई तो दे देंगे, हमारा मूड हुआ तो दे देंगे, हमारे पास पैसे हुए तो दे देंगे। क्या इस तरह के जवाब हम गवर्नमेंट को देना चाहेंगे? तो ये पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए इसके लिए क्या वर्ड लिखना पड़ेगा हमको? लिखना पड़ेगा it is a compulsory payment. किसका? ये पेमेंट जो जाएगा हमेशा और हमेशा सिर्फ किस में जाएगा? सर मनी में जाएगा। काइंड में तो नहीं दोगे। गवर्नमेंट आई बोले लाओ चलो हमको टैक्स दे दो, डायरेक्ट टैक्स हो या इनडायरेक्ट, बोले लाओ 1 लाख रुपए का टैक्स दे दो, आपका 1 लाख रुपए बनता है। अब आपने इस 1 लाख रुपए पे उनको बोला कि काम करो, ये दाल ले जाओ, चावल ले जाओ, मेरे पुराने कपड़े ले जाओ, सीए फाउंडेशन के मॉड्यूल ले जाओ, क्या ये सब दे दोगे काइंड में? तो ये पॉसिबल नहीं है। हमारी ट्राई साइकिल जो बचपन पे जिस पे हमने पिंकी को बिठाया था, क्या उसको हम दे देंगे? हमारा छोटा सा एक स्वेटर जो मम्मी ने हमको दिया था जब हम 3 महीने के थे, मम्मी ने बनाया था अपने हाथों से, उसको दे के बोल रहे हो तो ऑफिसर बोल रहा है तो स्वेटर है छोटा सा बच्चे का, बहुत छोटे बच्चे का, क्या ये 1 लाख रुपए का थोड़ी नहीं? तो आप बोल रहे हो क्या बात कर रहे हो, मम्मी के हाथ का है, इसकी जितनी वैल्यू उतनी तो किसी की हो ही नहीं सकती, माँ के प्यार की क्या वैल्यू। वो बोलेगा भाई मुझे पैसा चाहिए। तो टैक्स हमेशा कैसे पे होगा? It will always be payable in money. और ये जब भी पे होगा, कंपलसरी पेमेंट होगा मनी का, it should always be, it should always be through an act, it should always be through an act. तो ये तीन वर्ड्स हमको यहाँ डिटरमाइन करते हैं कि टैक्स की डेफिनेशन में कोई ऑप्शन नहीं है। कंपलसरी का उल्टा वर्ड बोलो ऑप्शनल, जो कि पॉसिबल नहीं है। मनी का उल्टा बोलो काइंड, जो कि पॉसिबल नहीं है। और थ्रू एन एक्ट, मतलब बिना एक्ट के गवर्नमेंट भी आपसे कोई सा टैक्स रिकवर या वसूल नहीं कर सकती। तो हमेशा कोई ना कोई एक्ट होना ही चाहिए। अब क्वेश्चन आया सर एक्ट का मतलब बता दीजिए। बोलो एक्ट का मीनिंग क्या लोगे? रूल्स और रेगुलेशंस। ओके चलिए रूल्स या रेगुलेशंस वर्ड ले लेते हैं। सबसे पहला।
रूल्स या रेगुलेशंस किसने पास किए सर? पास्ड बाय पार्लियामेंट या स्टेट गवर्नमेंट, जैसा भी केस हो। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट का एक्ट है तो हम क्या बोलेंगे? पार्लियामेंट। नहीं तो क्या बोलेंगे sir? State government, either by parliament और स्टेट गवर्नमेंट। ये जो भी रूल्स रेगुलेशन है किस पे है? देखो क्या होता है, आपने फाउंडेशन में भी पढ़ा था, अभी आप सी इंटर में भी पढ़ रहे हो, कंपनीज एक्ट है तो किस पर है सर? कंपनी पर। हम बोलते हैं इंडियन पार्टनरशिप एक्ट किस पर है सर? पार्टनरशिप पर। तो जब भी कोई एक्ट होता है वो किससे रिलेट होता है? ऑन अ पर्टिकुलर मैटर कि दो चार मैटर एक साथ उसमें डील कर दी। जब हम बोलते हैं इनकम टैक्स एक्ट तो वो किससे डील करेगा? Only with income tax. तो ये जो आपको इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है वो है कि it will always be, it will always be on a particular matter. ये जो भी पास होगा ये किससे रिलेट करेगा? किसी पर्टिकुलर मुद्दे पर, दो चार मुद्दे पर भी नहीं, किसी पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर ही, किसी मैटर के ऊपर ही आप ये, अ, लॉ फ्रेम करते हो, एक्ट फ्रेम करते हो। ध्यान रखिएगा इस बात का। चलिए इसको नोट कीजिए, दो लाइन नोट कीजिए बेटा ये। चलिए बेटा, तो ये दो डेफिनेशंस हो गई हमारे पास। और हमको और क्या समझना जरूरी है? देखिए टैक्स हो गया, एक्ट हो गया, फिर जो आप डीटी में एक बार पढ़ चुके हो पर मैं रिपीट कर रहा हूं, there are two types of taxes. अगर हम टैक्स वाइज बात करें तो there are two types of taxes. बोलो कौन कौन से सर? एक डायरेक्ट टैक्स और एक इनडायरेक्ट टैक्स। ये दो हम बहुत कुछ इसमें से पढ़ चुके हैं। चलिए देखिए, एक हुआ हमारा डायरेक्ट टैक्स और another one is indirect tax, another one indirect tax. ठीक है, ये दो तरह के हमारे पास टैक्सेस भी हुए, indirect and direct. Okay sir, ये हो गए। अब अपने को ये शुरू करने से पहले एक बार, एक बार हम बिल्कुल इसको चाहें तो एक बार तो कम से कम एक बार इन दोनों के डिफरेंसेस को थोड़ा सा रिकॉल करें। और इनडायरेक्ट टैक्स में जीएसटी का क्या रोल रहा इंडिया में जब ये 2017 में आया, और ऐसा क्या हुआ जो गवर्नमेंट ये एक्ट लेके आई। चलिए तो पहले हम डिफरेंस देखते हैं। देखो बड़ा डिफरेंस तो बहुत कुछ आपको मालूम है। पहला डिफरेंस है डायरेक्ट टैक्स में कि ये अगर गवर्नमेंट है और ये अगर आप हो तो गवर्नमेंट सीधा आपसे ही टैक्स लेती है। ये अपना कौन है, मान लो ये है चिंटू, है ना, तो चिंटू से ही टैक्स लेगी गवर्नमेंट, सीधे इसकी पॉकेट में से ये पैसा जाएगा। जबकि इनडायरेक्ट का रोल थोड़ा सा डिफर कर जाता है। इनडायरेक्ट में ये गवर्नमेंट है, ये चिंटू ही है, बट चिंटू से टैक्स गवर्नमेंट ने कलेक्ट नहीं किया। चिंटू मान लो होटल में गया, चिंटू मान लो सिम का वाउचर लेने गया, मान लो मोबाइल लेने गया, मान लो कोई कपड़े लेने गया, anything what he wants to purchase. तो गवर्नमेंट ने इस सेलर को, जो कि ए हो सकता है, इस शॉपकीपर को बोला कि you will collect tax from Chintu. तो शॉपकीपर गुड्स सेल करते समय अपनी सेल वैल्यू में जीएसटी ऐड करेगा या इनडायरेक्ट टैक्स ऐड करेगा और टोटल आपसे 100 प्लस 18, 118 रुपीस वसूल कर लेगा, रिकवर कर लेगा। अब ये जो जीएसटी आया 18 रुपीस, ये जाएगा किसके पास? गवर्नमेंट के पास। और 100 रुपीस किसके पास चलेगा? शॉपकीपर के पास। क्या शॉपकीपर की जेब से कुछ गया? नहीं। तो हम समझ गए कि अल्टीमेटली गया तो चिंटू से ही, यहाँ भी चिंटू नहीं दिया था, यहाँ भी चिंटू नहीं दिया था। अंतर क्या है फिर? यहाँ इसी के ऊपर लेवी है और इसी के ऊपर बर्डन भी दिया गया। ये बर्डन ये शिफ्ट नहीं कर पाए, ये बर्डन ये शिफ्ट नहीं कर पाए। यहाँ पर लेवी और बर्डनिंग को आप शिफ्ट कर सकते हो। बोलो, आया समझ में? तो हमने लायबिलिटी बना दी एक ही और बर्डन शिफ्ट कर दिया कस्टमर पे। कस्टमर कौन है? अपना चिंटू। तो अंतर आया टैक्स कलेक्शन में। अल्टीमेटली दोनों ही केस में जाता अपने पास से ही, पर अंतर क्या है? यहाँ गवर्नमेंट सीधे आपसे कलेक्ट करती है, इसीलिए इसका नाम रखा हमने डायरेक्ट टैक्स। और यहाँ हम, हम कोई गुड्स या सर्विस लेते समय जो टैक्सेस पे करते हैं वो कहलाते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। और अब डेफिनेशन वाइज बात कर लो कि डिफरेंस क्या क्या है, तो हम पहला क्या बोलेंगे? Direct tax are taxes which are collected from the customer. यहाँ भी बोलेंगे which are collected from the person, from the customer. But देखो अंतर क्या है, यहाँ हम पर्सन वर्ड यूज कर लेते हैं फ्रॉम the person, यहाँ हम कस्टमर वर्ड यूज कर लेते हैं, पर आप चाहो तो दोनों ही जगह पर्सन यूज कर लो। अंतर क्या आया फिर दोनों में? फ्रॉम the person, यहाँ क्या बोलना पड़ेगा? पर्सन से तो है, बट यहाँ वर्ड क्या लेना पड़ेगा? थ्रू, थ्रू एन इंटरमीडियरी। क्या बोलना पड़ेगा? Through an intermediary. Tax तो इससे लेंगे, पर कैसे लेंगे? Through an intermediary, through an intermediary ही लिया जाएगा। अब गवर्नमेंट देख रही है कि टैक्सेस तो अल्टीमेटली अपने को जनता से ही लेना, पब्लिक ही देगी टैक्स, तो चाहे डायरेक्ट हो कि इनडायरेक्ट। अंतर यह है बस कि यहाँ, यहाँ जो टैक्स आपने दिया, ये टैक्स किसी न किसी इंटरमीडियरी के थ्रू, अकेले गवर्नमेंट डायरेक्टली आपके पास आके पैसे नहीं मांग रही। यहाँ इस केस में क्या था, इस वाले में गवर्नमेंट डायरेक्टली आपके पॉकेट से ही निकाल रही, यहाँ इनडायरेक्टली निकल रहा है, इसलिए इनडायरेक्ट टैक्स। तो हम बोल सकते हैं यहाँ कस्टमर का ऊपर बर्डन गया और शॉपकीपर ने अपना बर्डन शिफ्ट भी किया। बोलो, आया समझ में? ये हमारा पहला पॉइंट है। अब आगे और क्या सोचना है, चलो इसके एग्जाम्पल्स। तो सर ये लगता है either on income, either on some asset, डायरेक्ट टैक्सेस इन चीज़ों पे लगते हैं, जबकि इनडायरेक्ट हमेशा लगेगा either on goods either on services. जैसे कि जीएसटी था, जीएसटी है, कस्टम है, पहले एक्साइज हुआ करता था आपने सुना है, वैट हुआ करता था आपने सुना है। These are all levied on goods and services. यहाँ डायरेक्ट टैक्सेस या तो इनकम पे होंगे या किसी असेट पे लेवी किए जाएंगे। तीसरा एग्जाम्पल्स नोट कर सकते हैं, उससे पहले हम ये एक डायग्राम बना सकते हैं कि डायरेक्ट टैक्स हमेशा प्रोग्रेसिव होते हैं। प्रोग्रेसिव मतलब ये इको का आप जो डायग्राम बनाते थे वही डायग्राम मैंने भी यहाँ बनाया। अब आप एक तरफ टैक्स रख दो, एक तरफ इनकम रख दो, तो बताओ ऐसा एरो क्या बताता है? ये बताता है कि जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे टैक्सेस भी इंक्रीज होंगे। जबकि इनडायरेक्ट का डायग्राम अगर यहीं पे हम बनाएं तो इनडायरेक्ट ऐसा कुछ होगा कि आपकी इनकम कितनी भी हो आपका टैक्स तो सेम ही रहेगा। आपकी इनकम चाहे इस लेवल पे हो, चाहे इस लेवल पे हो, चाहे इस लेवल पे हो, बढ़ती जा रही इनकम, बट टैक्स का लेवल तो सेम ही होगा। टैक्स का लेवल चेंज क्यों नहीं होगा? यार आप लक्स खरीदने जाओ या करीना खरीदने जाए, टैक्स तो उसमें शामिल है और वो दस रुपए का है तो दस रुपए का ही माना जाएगा। तो लक्स अब खूबसूरती और सस्ती दस रुपए में है तो दस रुपए ही लेंगे। दुकानदार ऐसा थोड़ी नहीं बोलेगा ये तेरा मुंह सड़ा हुआ है तो, तो आठ रुपए में ले और करीना खरीदने आ गई तो उससे लेंगे मैडम आप तो बहुत रिच हो तो you should pay something around one thousand rupees. ऐसा तो नहीं होगा। अमिताभ बच्चन का अगर मेरे पास कोई काम आता है ऑडिट से रिलेटेड, इनकम टैक्स से रिलेटेड, तो मैं जीएसटी तो एटीन परसेंट लूंगा, चाहे आपका काम करूं या उसका काम करूं, रेट चेंज नहीं होगा। तो इनडायरेक्ट में खास बात क्या है, ये प्रोग्रेसिव होते हैं और ये रिग्रेसिव होते हैं। रिग्रेसिव का मतलब क्या, किसी के साथ भेदभाव नहीं करते, सिंपल भाषा में ये क्या कहलाएंगे, न्यूट्रल। तो ये रिग्रेसिव है, सब पे, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, दोनों पे एक जैसा रेट ही अप्लाई होता है। समझ में आया? और क्या एग्जाम्पल लोगे सर? इसमें कहीं ना कहीं इवेशन थोड़ा आसान होता है, थोड़ा इजी होता है। क्यों? क्योंकि भैया आपकी पॉकेट से जा रहा है तो आप अपनी इनकम या अपनी असेट को आप कंसील कर सकते हो, छुपा सकते हो। यहाँ थोड़े से इवेशन के चांसेस कम हो जाते हैं, यहाँ इवेशन के चांसेस ज़्यादा हैं, यहाँ इवेशन के चांसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि इंटरमीडिएट आपको टैक्स कलेक्ट करके आपसे ले लेता और आपको मालूम भी नहीं पड़ता, आपको तकलीफ भी नहीं होती, आपको पिंच दर्द महसूस नहीं होता। क्यों? क्योंकि आप होटल में खाना खाने गए या आपने पिज़्ज़ा कॉल किया तो सौ रुपये पे ऑलरेडी वो अठारह परसेंट जोड़ चुका है। किसी भी सर्विस में अपन एक नॉर्मल रेट ले रहे हैं, अठारह रेट्स तो बहुत सारे हैं, पर अभी अठारह से समझो तो एटीन परसेंट उसने जीएसटी जोड़ा। अब ये जोड़ दिया तो हमारा पास जो बिल आता है वो तो एक सौ अठारह का आता है। एज ए कस्टमर हम होटल में पार्टी वार्टी करने गए, बर्थडे है, सीए फाउंडेशन पास है, पापा मम्मी की एनिवर्सरी, अपन बिल में क्या पूछते हैं कितने का बिल है, एक सौ अठारह, ओके पेड। हमने पूछा ही नहीं। सिम लिया हमने, डीटीएच कनेक्शन लिया हमने, क्लोथ्स परचेज किए, इन सब चीज़ों में आप पूछते ही नहीं हो कि इसमें जीएसटी है क्या। लक्स लिया तो लक्स ऐसे लगा के नहा तो लिए, फिर हम जब नहा रहे हैं वी आर टेकिंग बात, तो हम इस थोड़ी नहीं बोलते ओ वो गया वो गया वो गया, दस पैसे का जीएसटी पानी के साथ।
नहीं हो पाता, आइडेंटिफिकेशन पॉसिबल नहीं है। इसीलिए इसको बोला गया कि इवेशन के चांसेस कम है और इसीलिए सब पर बराबरी से भी लगता है। तो डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट में बड़ा अंतर कि बर्डन, इंसिडेंस भी बोलते हैं कई बार, इंसिडेंस जो है आप कई बार शिफ्ट कर सकते हो और डायरेक्ट टैक्स में शिफ्ट नहीं कर सकते। चलिए अब और क्या समझें, जीएसटी की कहानी है ना, अपना हो गया कि जीएसटी की कहानी कहाँ से शुरू हुई, जीएसटी की एक्चुअल कहानी क्यों लानी पड़ी गवर्नमेंट को, ये हमको समझना पड़ेगा। क्यों गवर्नमेंट को सारे पुराने लॉ हटाकर ये वाली कहानी शुरू करनी पड़ी, ये वाली पिक्चर शुरू हुई क्यों हुई, ये हम समझ लेते हैं एक बार, है ना। देखिए ध्यान से, तो जीएसटी की कहानी क्यों शुरू हुई और कहाँ से शुरू हुई, देखो बात बहुत पुरानी है, एक पुराने ज़माने की, इस तरह से हम कहानी शुरू कर सकते हैं, है ना। ध्यान से देखना क्या हुआ। पुरानी मतलब कितनी पुरानी सर? पुरानी मतलब ऐसा नहीं कि वो दस बीस सौ साल पुरानी बात कर रहे हैं हम, हम बहुत, अ, जीएसटी के जस्ट आने से पहले की बात कर रहे हैं। दो बड़े चेंजेस हुए थे और उसको एग्जाम्पल से समझेंगे तो जल्दी शायद हम क्लिक कर पाएँ। देखो पहले बिजनेस कैसे होता था और कैसे टैक्स कलेक्ट होता था, इनडायरेक्ट टैक्सेस हम उसको समझते हैं। देखो ए ने अगर अपने गुड्स बेचना शुरू किया, अपन तीन बिजनेसमैन ले लेते हैं, one is A, another is B and third one is C, third one is C. ये तीन बिजनेसमैन के साथ हम डीलिंग शुरू करते हैं। ये तीन का एग्जाम्पल लेते हैं तो आपको कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। चलो ध्यान से देखना, इजी है समझना थोड़ा सा। आपने ले लिया यहाँ पर उसकी परचेज वैल्यू, आपने यहाँ से शुरू किया कि हम उसकी परचेज वैल्यू से शुरू करेंगे। उसने रॉ मटेरियल खरीदा, ऐसा मान लें ए ने, ए ने रॉ मटेरियल खरीदा, कितने का सर? हंड्रेड रुपीज़ का, ओके ठीक है। अब आपने देखा होगा कॉस्ट में हमेशा हम क्या जोड़ते हैं, प्रॉफिट, तो हमारी आ जाती है सेल वैल्यू या सेल प्राइस बोल सकते थे, पर मैंने प्राइस ना बोलते हुए सेल वैल्यू क्यों बोला, देखो बता रहा हूँ। पहले प्रॉफिट ऐड करो, दस परसेंट का वो मार्जिन रखता है तो दस परसेंट प्रॉफिट ऐड करा, टोटल हो गया हंड्रेड एंड टेन। अब इतने में वो चाहता ए, तो ये गुड्स किसको सेल कर सकता है, बी को सेल कर सकता है। ए की इच्छा थोड़ी ना इसके बाद प्राइस लेने की, ये तो चाहता है कि ये गुड्स एक सौ दस में सेल हो जाए, कोई दिक्कत सर, कोई दिक्कत नहीं। अब हुआ क्या, पर गवर्नमेंट बीच में आ गई, बोले नहीं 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 नहीं, इसमें आप जीएसटी लगाओ, इसमें टैक्स तो लगाओ, कौन सा लगाएँ, बोले सर एक काम करो, पहले आप वैट लगा दो। वैट कब लगता था, सेल्स के समय। वैट कौन सा एक्ट था, स्टेट गवर्नमेंट का एक्ट था। कब लगता था, सेल करते समय। लगाओ दस परसेंट का अगर वैट है तो ग्यारह रुपये यहाँ जुड़ गए और हमारी प्राइस हो गई हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन, ठीक, टैक्स जोड़ दिया आपने इनडायरेक्ट टैक्स। अब बी अपनी परचेज प्राइस कितनी बता रहा है, वन ट्वेंटी वन, फिर उस पर वो अपना दस परसेंट प्रॉफिट जोड़ रहा है ट्वेल्व पॉइंट वन जीरो, तो टोटल हो रहा है।
133.10। बोलो अब इस पर टैक्स लगाओ 10% से तो हो गया 13.31। बोलो हाँ या ना। तो कहने का सेंस ये था कि जब बी की प्राइस हम टोटल लेते हैं तो वो हो जाती है 146.41। अब यही सी क्या बता रहा है, यही सी बता रहा है कि ये तो मैंने, मैंने परचेज किया इतने पे, तो 146.41 से मैंने परचेज किया। इसने भी, या परसेंटेज की जगह आप चाहो तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा क्योंकि वो सब राउंड फिगर नहीं आ रहे हैं, अपन इसको उसमें ले लेते हैं, राउंड फिगर्स में ले लेते हैं। मान लो बी ने, बी ने अपनी परचेज प्राइस बताई कितनी, 121 है ना। इस 121 पे क्या हुआ, 9 रुपये उसने अपना प्रॉफिट जोड़ा, टोटल हो गया 130, इस पे टैक्स लगा 13, 10% से टैक्स जोड़ दिया, ओके, टोटल हो गया 143। फिर सी के पास एक गुड्स पहुँचे तो बोलो सी की परचेज प्राइस क्या, सी बोल रहा है सर 143 मेरी, अ, परचेज प्राइस है, तो 143 पे 7 रुपीज़ प्रॉफिट है, टोटल 150 है, 15 रुपये 10% से हमने टैक्स जोड़ा, टोटल हो गया 165। ये कहानी चलती थी। अब जब ये कहानी पुराने समय में चलती थी तो हो क्या रहा था, देखो ध्यान से, हो ये रहा है कि इसमें टैक्स पे टैक्स लगता है, है ना। तो टैक्स पे टैक्स ना लगे उसके लिए क्या करना चाहिए, देखो ध्यान से, कैसे टैक्स पे टैक्स। 100 रुपए से आपके गुड्स शुरू हुए, फाइनली पहुँच गए 165 पे, ठीक। अब पहली, पहली प्रॉब्लम, क्या ये गुड्स इन्फ्लेशन या महँगे हो गए हैं, इन्फ्लेशन को बढ़ाते हैं? 100 रुपए के गुड्स फाइनल कस्टमर तक, किस तक, चिंटू तक कितने रुपए में पहुँच रहे हैं? 165 में। ओ बहुत महँगे पड़ रहे हैं यार, 65% ऊपर जा रहा है कॉस्ट की। पहली बार जो रॉ मटेरियल कॉस्टिंग थी इन्फ्लेशनरी है, लगातार प्राइसेस बढ़ रही है। अच्छा, और क्या बुरा लग रहा है सर, ये 121 रुपए की सेल प्राइस ए की, वही बी की क्या बनी, परचेज प्राइस। अब देखा जाए तो इस 121 में 11 रुपीस क्या शामिल है, टैक्स। और जब ये 130 आता है तो इस 130 में भी 11 रुपीस शामिल है, हाँ। और इस पर फिर से क्या लग गया, टैक्स, फिर से क्या लग गया, टैक्स। तो यहाँ टैक्स ऑन टैक्स लग रहा है, यहाँ टैक्स ऑन टैक्स इंपोज हो रहा है। इस टैक्स ऑन टैक्स को हम बार बार एक छोटा सा वर्ड बोलते हैं, वो है कास्केडिंग इफेक्ट। क्या बोलते हैं हम, बोलते हैं इसको कास्केडिंग इफेक्ट। क्या बोला जाएगा कि गुड्स पे क्या हो रहा है, कास्केडिंग इफेक्ट हो रहा है, टैक्स पे बार बार टैक्स लग रहा है, ठीक है। अब सी की प्रॉब्लम भी वही है कि ये भी अपनी परचेस प्राइस इतनी बता रहा है, तो बताओ 143 में क्या क्या शामिल है सर, 11 रुपीज प्लस 13 रुपीज दोनों शामिल है, 11 प्लस 13 दोनों शामिल है, देखो ये वाला भी शामिल है ना, और इस 11 पे 1.1 भी शामिल है, जो 10% यहाँ जुड़ गया है टैक्स, वो भी तो शामिल है, टैक्स पे टैक्स लगाना। चलो और क्या हो रहा है सर, सर ये डीमोटिवेट कर रहा है, ये डीमोटिवेट करता है बिजनेसमैन को कि वो हायर या सुपीरियर बोल लो, हायर की, कि वो सुपीरियर गुड्स का प्रोडक्शन करे। क्यों बताओ क्यों? इंफीरियर गुड्स का ही क्यों करे? क्योंकि सुपीरियर गुड्स और महँगे होंगे और कस्टमर तो आपने इको पड़ा हुआ है कि कस्टमर जब महंगाई बढ़ जाती है, उसके पहुंच के बाहर हो जाते हैं गुड्स, तो वो किस पे शिफ्ट हो जाता है? याद करो इंफीरियर गुड्स पे शिफ्ट होता है। हमने गिफन गुड्स का भी कंसेप्ट पढ़ा है एक, तो वो डिमोटिवेट हो रहा है और अपने सुपीरियर गुड्स को मोटिवेट बनाने की कोशिश नहीं कर रहा। फोर्थ, वो कोशिश कर रहा है कि अब मैं मैन्युफैक्चरिंग क्यों करूं, मैं मैन्युफैक्चरिंग करता हूं बहुत भारी पड़ता है, हंड्रेड रुपीज़ की चीज़ वन सिक्सटी फाइव तक जाती, तो डीमोटिवेशन यहाँ भी है कि मैन्युफैक्चरिंग की जगह सिर्फ ट्रेडिंग करना आदमी पसंद करेगा, कोई नई प्लांट एंड मशीनरी, नई टेक्नोलॉजी, नए सुपीरियर और हायर गुड्स बनाने की कोशिश वो सोसाइटी में नहीं करेगा। ये भी एक प्रॉब्लम है। अच्छा, और क्या प्रॉब्लम आ रही है इसमें देखो तो डायग्राम को, और क्या लग रहा है और क्या बुरा लग रहा है। अच्छा, ये ऐसा क्यों कर रहा है? पर बी से बोल रहे हैं भाई तू टैक्स पे टैक्स क्यों ले रहा है? तो देखो ध्यान से, आपने पढ़ा कि ये गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने ए से बोला कि तू टैक्स ला के दे, किससे? बी से। यही हुआ ना, तीन व्यापारी ए बी और सी, और फिर आया कस्टमर, ये चेन बन गई। बोलो ये चेन बन गई ना, पूरी चेन बन गई, सेल चेन। चलो अब देखो, गवर्नमेंट ए से बोल रही है भाई तू हम दोनों के बीच में इंटरमीडियरी है। किस किस के बीच में इंटरमीडियरी है? गवर्नमेंट और बी के। चलो बी किस किस के बीच में इंटरमीडियरी है? सर गवर्नमेंट और सी के बीच का इंटरमीडियरी कौन है? बी। ओके, और बोलो सर गवर्नमेंट और कस्टमर के बीच का इंटरमीडियरी कौन है? सी। देख लो यही इनडायरेक्ट टैक्स है क्या, चेक करो कैसे ए ने बी को बेचा, बी ने सी को बेचा, सी ने कस्टमर को बेचा। तो जब पहली बार ए सेल करेगा तो उसको ध्यान है कि उसकी लायबिलिटी है कि वो जीएसटी या कोई टैक्स ले, इनडायरेक्ट टैक्स ले, और किससे रिकवर करे? अपने अगले कस्टमर से। बी किससे रिकवर करे? सी, सी किससे रिकवर करे? अपने कस्टमर से, अल्टीमेट कस्टमर। तो अल्टीमेट बर्डन तो हमेशा जनता में से ही किसी कस्टमर पे जाएगा। ये लोग तो सब बिजनेसमैन है, ये लोग तो सब इंटरमीडिएरी है। अब आप बात करो पहले यहां तक कि ए और बी के बीच में, गवर्नमेंट ए और बी में क्या लग रहा है? तो ए ने सेल किया कितने में? 110 प्लस 11, 121 में। बी कितने देगा? 121 इसको देगा, उसमें से 100 यहां रखा जाएंगे और 11 रुपीस कहां चले गए? गवर्नमेंट के पास। तो गवर्नमेंट ने यहां पर लिख लिया कि ये पैसे किसके हैं? ये पैसे ए के हैं, बी के हैं। कौन लेके आया? सर बी, बी लेके तो ए आया, कौन लेके कौन आया? सर ए। पर पैसे किसके नाम पर ये टैक्स डिपॉजिट हुआ है? सोचो आराम से, ये टैक्स किसने पे किया है? सर बी ने। तो डिपॉजिट किसके नाम पे माना जाए? सर बी के। किसके नाम पर यह टैक्स जमा किया जाए? सर बी के। कितने रुपए? 11 रुपए। अच्छा, जमा का इंग्लिश वर्ड क्या होता है? एक और डिपॉजिट, और एक और जो अकाउंट्स में पढ़ते हो सर क्रेडिट। क्या बोलते हैं? एक तो डिपॉजिट और एक और क्या सर? क्रेडिट। तो ये अमाउंट जो आप देख रहे हो ये किसके नाम पर क्रेडिट किया जाएगा? बी के नाम पर। अब आगे देखो, बी ने 143 में ये गुड्स बेचे, तो गवर्नमेंट के पास वो कितने लेके आया, 143। उसको सी से मिले 143, जिसमें से उसने अपने पास कितने रख लिए, देखो तो हमने देखा 13 रुपीज़ गवर्नमेंट को दिए, बाकी 130 खुद के पास रख लिए। ये 13 रुपीज़ गवर्नमेंट के पास आ गए। तब गवर्नमेंट क्या बोल रही है, लेके तो बी आया पर डिपॉजिट किसका है, सी का क्रेडिट है, कितने रुपए, 13 रुपीज़। बोलो हाँ या ना। अब अपन बोल रहे हैं कि सर ये गुड्स महंगे क्यों हो गए, यहाँ महंगाई क्यों हो गई है। देखो लॉजिक समझो क्या हुआ, इनडायरेक्ट टैक्स में क्या बोलते हैं पहले तो ये बताओ। बी से बोल रहे हैं यार तू यहाँ पे 121 क्यों ले रहा है, तेरी कॉस्टिंग तो सिर्फ कितनी है 110 ही है, 11 रुपए तो टैक्स है जो किसके पास जमा हो गए। It is not value of goods, ये तो टैक्स है जो अलग से चार्ज हुआ। तो बी बोल रहा है भाई ये इनडायरेक्ट टैक्स है, मैं बोलूंगा हाँ। तो बोले इनडायरेक्ट टैक्स का बर्डन किस पे आता है, मैंने कहा अगले कस्टमर पे। तो बोले बस मैं सी से वसूल करूंगा, जब मैं सी से वसूल करूंगा तो मेरी कॉस्टिंग में लूंगा और उसके कारण टैक्स पे टैक्स लग रहा है। अब गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए था, ध्यान से देखना। गवर्नमेंट अगर ऐसा करती तो क्या होता, सोचना। ये तीन लोग हैं ए, बी और सी, तीन लोग। वापस से सेम कंसेप्ट लगाओ। रॉ मटेरियल कितना सर, 100। रॉ मटेरियल कितने का है सर, 100 का है। चलो प्रॉफिट बोलो सर 10, टोटल कितना हो गया 110। टोटल कितना हो गया 110। 110 पे टैक्स जोड़ो, आईडीटी कोई भी इनडायरेक्ट टैक्स मान लो 10% से 11 रुपए, तो आया ये 121। अब बी की परचेस प्राइस वैसे तो कितनी है 121 ही है, पर हम बी से क्या बोल रहे हैं भाई तू टैक्स मत जोड़, तो बी क्या लिख लेगा अपनी परचेस प्राइस, बी अपनी परचेस प्राइस क्या लिखेगा 110। बोलो बी अपनी परचेस प्राइस क्या बताएगा 110। अब इसमें उसने अपना प्रॉफिट जोड़ा 9 रुपीज़, तो टोटल हो गया 119, ठीक। और इस पर टैक्स जोड़ा तो हुआ 11.90, तो फाइनली जो डाटा आएगा वो आएगा 130.90, 130.90, ठीक। अब इसमें एक प्रॉब्लम है, पर बी क्या पूछ रहा है मालूम है, बी बोल रहा है सर मेरे इस 11 रुपये का क्या, बोलो क्या बी के 11 रुपये वसूल हुए क्या अभी? बी ने यहाँ कितने ऐड किए 110, जबकि उसने पे कितना किया 121। तो बी क्या पूछेगा, बी क्या बोल रहा है सर ये 11 रुपये भी तो मुझे यहाँ पे ऐड करने चाहिए थे, मेरे लिए खर्चा है, मैं अपने अगले कस्टमर से रिकवर करूंगा जो कि उसने यहाँ किया था। अगर वो पर ये ऐड कर देगा तो बोलो क्या प्रॉब्लम जाएगी, अगर वो ये ऐड कर देगा तो फिर वही कास्केडिंग इफेक्ट क्रिएट हो जाएगा। क्या करें फिर, देखो बी बोल रहा है गवर्नमेंट से इस 11 रुपये की आपके पास ऑलरेडी ये पैसा मेरे बिहाफ पे जमा है, इस 11 रुपये की आप मैं परचेस करते समय मैंने आपको ये टैक्स पे किया था और सेल करते समय मैं टैक्स पे कर रहा हूँ आपको 11.90।
बोलो अब गवर्नमेंट से बी क्या चाहेगा ये बता दो। बी बोलेगा या तो ये ग्यारह रुपये मेरे को वापस कर दो, नहीं तो फिर मैं ग्यारह रुपये सी से वसूल करूंगा, मेरे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। बात तो सही बोल रहा है वो, क्या करें सर, इस ग्यारह रुपये को वापस कर दो। कैसे वापस करें? इसका जो फाइनल टैक्स है ग्यारह पॉइंट नब्बे, इलेवन पॉइंट नब्बे जो है, इलेवन पॉइंट नाइन जीरो जो टैक्स है उसमें से इलेवन रुपीज़ लेस कर दो। कौन से? जो ऑलरेडी, जो ऑलरेडी ये कब पे करते हुए लाया था, परचेस करते समय पे करते हुए लाया था। तो देखो अब, अब केस क्या हुआ, अब केस हुआ गवर्नमेंट के पास जो बी के ए लेके आया कितने रुपए, ग्यारह रुपए, किसके नाम पे, बी के नाम पे। चलो फिर क्या होगा सर, फिर बी लेके आएगा कितने रुपए, इलेवन पॉइंट नब्बे, बोलो ना ग्यारह रुपए नब्बे पैसे, इलेवन पॉइंट नाइन जीरो कौन लेके आएगा, बी लेके आएगा, ये तय हो गया। पर ये किसके नाम पे जमा होने चाहिए सर, ये सी के नाम पे जमा होने चाहिए, लाने वाला व्यक्ति भले ही बी है। अब बी जब गवर्नमेंट के पास आएगा तो क्या बोलेगा, गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं इलेवन पॉइंट नाइन जीरो दूं क्या? गवर्नमेंट बोलेगी हाँ। तो बोले फिर इस ग्यारह रुपए का क्या करूं, ये तो आपने जमा ले लिए मेरे से और मैंने वसूल भी नहीं किए, मेरे को तो पैसा मिला ही नहीं। गवर्नमेंट क्या बोलेगी, चल हम इसको तेरे को रिफंड कर देंगे। बोलो तो क्या अब इनडायरेक्ट टैक्स में ग्यारह रुपये अगर उसको मिल गए बी को, बी की बात कर रहे हैं अपन, हाँ ध्यान रखना एक ही बात नहीं कर रहे हैं, अगर बी को ग्यारह रुपये मिल गए तो उसको नेट क्या नब्बे रुपये ही, नब्बे पैसे ही लगे, नाइन्टी पैसा ही लगा, सोच लो आराम से। सेल करते समय उसका टैक्स है इलेवन पॉइंट नाइन्टी जो कि वो लेके आया कि ये लो मेरे से टैक्स ले लो, किससे कलेक्ट करके लाए, गवर्नमेंट पूछ रही तो वो बोल रहा है सर सी से। तो गवर्नमेंट किसका नाम हटा देगी, अब बी का नाम हटा देगी क्योंकि ग्यारह रुपए आए थे, ग्यारह रुपए चले गए, अब किसका नाम चलेगा, सी का। तो बी को क्या मिल गई इसकी, बी को जो क्रेडिट थी वो क्रेडिट यूज करने को मिल गई, ये क्रेडिट आप यूज कर लेना, क्या बोल रहे हैं, क्रेडिट आप यूज कर लेना, आप यूज कर लो क्रेडिट, कोई दिक्कत नहीं। उससे क्या हुआ, उससे ये हुआ कि बी ने बोला कि ठीक है अगर गवर्नमेंट ग्यारह रुपए वापस कर रही है तो ठीक है मैं अगले कस्टमर से नहीं लूंगा। मतलब देखो बिजनेसमैन का रूल क्या बना, पहले हिंदी में बात करते हैं, या तो मैं नेक्स्ट कस्टमर से रिकवर करूं, या तो मैं नेक्स्ट कस्टमर से रिकवर करूं, या गवर्नमेंट मुझे वापस कर दे। बोलो क्यों, क्यों ऐसा क्यों बोल रहा है बी, ऐसा अड़ क्यों रहा? अरे बी बोल रहा है सर मैं ग्यारह रुपए परचेस करते समय पे करके लाया, ये तो इनडायरेक्ट टैक्स है, और आप बोलते हो इनडायरेक्ट टैक्स में बर्डन नेक्स्ट व्यक्ति पे जाता है तो मैं सी पे शिफ्ट करूंगा। बोलो हाँ या ना, बात तो सही है, क्या करें फिर? नहीं फिर क्रेडिट दे देते हैं, नहीं तो क्या लग रहा है टैक्स पे टैक्स लग रहा है बार बार, ऐसे तो गुड्स बहुत महंगे हो जाएंगे और इकोनॉमी में प्रोडक्शन इतना तेजी से नहीं करेंगे लोग। तो गवर्नमेंट ने क्रेडिट देना शुरू की, इस कंसेप्ट को बोला गया कास्केडिंग इफेक्ट को रिमूव करने के लिए क्रेडिट कंसेप्ट शुरू किया गया। कब शुरू हुआ था? वैसे तो ये 2004 में वैट के माध्यम से भी शुरू हुआ था, 2004 में जब वैट आया था तब भी ये वाला स्कीम था। अब मुझे बताओ सी की पोजीशन क्या बनेगी? सर सी अपनी परचेज प्राइस क्या लेगा, 119, सात रुपये प्रॉफिट जोड़ देगा, टोटल हो गया 126, इस पर 12.60, 10% टैक्स जोड़ेगा तो हो गया 138.60।
अब सी की पोजीशन बताओ, सी का सेल टैक्स बोलो, सेल करते समय का टैक्स क्या है 12.6, और परचेस करते समय का टैक्स क्या है, कितने पैसे पे करके लाया था सर 11.90। तो सी कितना जमा कर देगा 70 पैसे। चलो देखो चेक करो, जब सी पैसे लेके आएगा किसके बिहाफ पे, कस्टमर के बिहाफ पे, किसके बिहाफ पे, कस्टमर के बिहाफ पे। तो सी बोलेगा ये लो मैं पैसे लेके आया हूँ 12.70, ये मेरे पैसे वापस कर दो। गवर्नमेंट बोल रही है यार हम दे देंगे रिफंड, थोड़ा टाइम लगेगा। तो वो बोल रहा है फिर ऐसा करो आप पैसा वापस मत करो, मैं ही आपको यहाँ पर 12.60 है ना, तो मैं ही यहाँ पे आपको 70 पैसा और दे देता हूँ। गवर्नमेंट से रिफंड निकालना बड़ा टफ है। तो उसने क्या करा 11.90 तो जमा थे, 70 और दे दिए, तो ये कस्टमर के नाम पे डिपॉजिट हो गए कितने 0.70। बोलो भैया, तो सी को भी क्या मिल गई, क्रेडिट मिल गई। क्रेडिट मिल गई मतलब जो ऑलरेडी पेड था उसका उसको अमाउंट रिफंड हो गया एक तरह से। रिफंड होता वो मुश्किल था, गवर्नमेंट इतने रिफंड रोज रोज कर पाती क्या, रोज ही बिजनेस चल रहा है, रोज ही टैक्स जमा हो रहा है, नहीं तो बेटर है क्या करो एडजस्ट करो। तो नेट पे करें, ऐसा बोले, ये नेट पे करा, ये नेट पे करा, ये बी ने पे करा, ये सी ने पे करा। कस्टमर ने देखा कि यार सबको पैसे मिल रहे हैं यार वापस, कस्टमर रोने लग गया, हाँ मेरे को ही मेरे पैसे वापस चाहिए, ये इनडायरेक्ट टैक्स है। अब क्या करें, कस्टमर भी पैसे वापस मांग रहा है, क्या करें, कस्टमर को पैसे वापस कर देंगे तो गवर्नमेंट ठंड ठंड गोपाल हो जाएगी, गवर्नमेंट के पास कुछ बचा ही नहीं। ये क्या अब हम छुपन छाई खेल रहे थे कि ऐसी टाइम पास कि पहले ले लो फिर वापस आखिरी में जीरो हो जाएगा अगर कस्टमर को सारा टैक्स चला गया तो। अभी हाल फिलहाल गवर्नमेंट के पास कितना टैक्स जमा है, 11.9 प्लस 0.7 इक्वल टू 12.6। किसके द्वारा दिया गया है, किसने दिया था सर, ये अल्टीमेट कस्टमर ने बियर किया था, अल्टीमेट कस्टमर ने, चिंटू ने बियर किया था। क्या अंतर आया, 100 के गुड्स यहाँ 165 होते थे, यहाँ 100 के गुड्स 138 ही हुए, टैक्स पे टैक्स का इफेक्ट हट गया, गुड्स लेस इन्फ्लेशनरी हो गए, इससे सुपीरियर गुड्स भी बिक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस आप बढ़ा सकते हो। बोलो इकोनॉमी में रोटेशन बहुत तेजी से होगा, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी। वर्किंग कैपिटल कम क्योंकि अरे यार जब टैक्सेस ज़्यादा होते हैं तो वर्किंग कैपिटल भी ज़्यादा चाहिए। अब सी को एक सौ पैंसठ रुपये में गुड्स बेचना तो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, उसका माल धीरे धीरे बिकेगा, सेल में प्रॉब्लम आएगी। यहाँ प्राइस कम है तो जल्दी सेल बिकेगा, तो वर्किंग कैपिटल इश्यूज भी नहीं आएंगे, ना टैक्स के लिए ना खुद के लिए। ये सब गवर्नमेंट को जब लगा, किस कंसेप्ट पे लगा, बिजनेसमैन एक छोटा सा हिंदी का लाइन बोल रहा है, या तो तुम मेरे को पैसे वापस कर दो, नहीं तो मैं अगले कस्टमर से वसूल करूंगा। और कोई ऑप्शन है क्या बी के पास, ए के, ए के पास, बी के पास और सी के पास? सोच लो, सोच लो इस डायग्राम पे, इस वाले डायग्राम पे सोचो आप, इस वाले पे कि गवर्नमेंट के लिए इंटरमीडिएट है ए, किसके साथ में, बी के साथ में। गवर्नमेंट बी और सी, ये एक इंटरमीडिएट है बी, गवर्नमेंट सी और कस्टमर, तो सी इंटरमीडिएट हो गया यहाँ पे। अब क्या बी और सी और ए तीनों ही क्या बोलेंगे, या बी और सी की बात करो पहले, बी और सी दोनों ही क्या बोलेंगे, बी और सी दोनों बोलेंगे कि बॉस हमको तो आप हमारे पैसे वापस करो, नहीं तो जो टैक्स हमने परचेस करते समय लिया था हम उसको हमारी कॉस्टिंग में ऐड कर देंगे।
तो गुड्स मैंने महंगे हो जाएंगे। तो क्रेडिट का कंसेप्ट शुरू करा गवर्नमेंट ने। गवर्नमेंट ने बोला ठीक है हम पैसे वापस कर देंगे, मतलब हम आपको उस टैक्स की क्या दे देंगे, क्रेडिट दे देंगे जो आपने कब करा था। चलो इस बॉक्स समझो, बी की पोजीशन समझो, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये कस्टमर है। चलो ए ने क्या खरीदा, तो इसको अपन बोले इनपुट, रॉ मटेरियल खरीदा तो इनपुट बोलते हैं ना, कितने रुपए, 100। उसने प्रॉफिट कितना जोड़ा इसमें अपना, 10, टोटल हो गया 110। तो सेल वैल्यू क्या है, 110 प्लस 10% से मान लो 10% इमेजिनरी डाटा है, 11 रुपये टैक्स जोड़ दिया, ये हो गया 121। अब बी यहाँ पर अपनी परचेज प्राइस क्या बता रहा है, 110 की 121। सर अगर 121 बताया तो टैक्स पे टैक्स लग जाएगा, तो क्या बताएं सर 110। तो बी क्या बोल रहा है, ये परचेज के समय का टैक्स है, मतलब कौन सा टैक्स है, इनपुट टैक्स है, कितने रुपए, 11 रुपए। और बी ने अपना प्रॉफिट जोड़ा, बी ने अपना प्रॉफिट जोड़ा 9 रुपए, तो टोटल आ गया 119 रुपए। 119 हो गई आपकी यहाँ की सेल वैल्यू, तो ये हो गया आपका आउटपुट। और आउटपुट पे लगने वाले टैक्स को क्या बोलेंगे, आउटपुट टैक्स या सेल टैक्स जिसको हम बोल रहे थे। अब उसका नया नाम क्या होगा, ये 10% क्या है, आउटपुट टैक्स, कितना, ग्यारह रुपये नब्बे पैसे। अब बी ये ग्यारह रुपये नब्बे पैसे लेके किसके पास जा रहा है, बी ये ग्यारह रुपये नब्बे पैसे लेके जा रहा है किसके पास, गवर्नमेंट के पास। ए ये ग्यारह रुपये लेके किसके पास आया था, गवर्नमेंट के पास। कौन आया था, ए। किसके नाम पे जमा किए थे, बी के नाम पे। कितने रुपए, ग्यारह रुपए। अब बी क्या बोल रहा है, गवर्नमेंट गवर्नमेंट में भी 11.90 लाया हूं, तो ये रिफंड दे दो या फिर मेरे से सिर्फ 0.90 और ले लो। तो नेट कर दिया उसने 0.90 बजाय रिफंड मांगने के, गवर्नमेंट से रिफंड मांगना शेर के मुंह में हाथ डालने जैसा है। बोलो भैया, तो उसने बोला ये सी के नाम से पैसा आप जमा कर लो और मेरा नाम काट देना, तो ये इसका नाम कट गया और ये पूरे ग्यारह रुपये नब्बे पैसे किसके नाम पे जमा हो गए, सी के नाम पे। देख लो बी सी से ही रिकवर करके लाया था क्या ये। सी की कॉस्टिंग बोलो सर एक सौ उन्नीस रुपये, सी की कॉस्टिंग 119, 119 बोलो ना। अब उसने अपना प्रॉफिट जोड़ा सेवन रुपीज, तो उसका सेल प्राइस कितना हुआ 126, 12.60। ये आपका क्या हो गया, आउटपुट टैक्स। इनपुट के समय का टैक्स बच गया था आपका ये वाला 11.9 पे करके लाया था ना सी। सी यहाँ से खरीद रहा है, यहाँ से बेच रहा है। बॉक्स से समझ में आ रहा है इनपुट और आउटपुट, ये इनपुट है या आउटपुट है, ए के लिए ये इनपुट है या आउटपुट है। तो एक एक डीलर के एंगल से देखोगे कि एक बार में पूरी चेन देख लोगे सर, एक एक डीलर के एंगल से देखेंगे। अच्छा, तो अब सी क्या बोलेगा, सी भी बोलेगा ये लो मेरे बारह रुपए साठ पैसे और मेरे ये रिफंड कर दो, या फिर सी बोलेगा एक काम करो नेट सत्तर पैसे, सेवेंटी पैसा मेरे से रिकवर करो और अब ये पूरा पैसा किसके नाम पे जमा पड़ा हुआ है, क्रेडिट दे दो। सी को आपने क्रेडिट दे दी इसकी, ये क्रेडिट था, ये बी के नाम का क्रेडिट था। अब सी का नाम काटो और किसके नाम पे लिखो, क्रेडिटर लिखो 12.6, कस्टमर के नाम पे लिख लो कि ये पूरा पैसा कस्टमर के नाम पे जमा हुआ है। अब कस्टमर ने कितने में खरीदा सर? कस्टमर ने खरीदा सर, आखिरी प्राइस क्या थी कस्टमर के लिए, देखो 138.6। तो कस्टमर ने बोला कि 138.6 में से मैं भी दो हिस्से कर लेता हूँ, 126 यहाँ लिख लेता हूँ और 12.6 यहाँ लिख लेता हूँ, जो कि मेरा क्या है, परचेज टैक्स है या इनपुट टैक्स है। अब बताओ कस्टमर बोल रहा है कि मुझे भी पैसे वापस करो, क्या करें बोलो? अगर कस्टमर ने ही पैसे वापस ले लिए जो यहाँ जमा पड़े हुए हैं गवर्नमेंट के पास, तो यहाँ से माइनस ट्वेल्व पॉइंट सिक्स करोगे तो यहाँ क्या बचेगा, जीरो। क्या करें, कस्टमर को पैसे वापस करें? नहीं सर, कस्टमर को पैसे वापस मत करो। क्यों नहीं करें, कारण बताओ क्यों नहीं करें? सर वो तो कस्टमर है तो उसी को तो बियर करना है, और इसके अलावा कारण बताओ। सर इनडायरेक्ट टैक्स से अल्टीमेट बर्डन तो कस्टमर के ऊपर ही जाता है। अच्छा, पर कस्टमर बोल रहा है नहीं नहीं, सब लोगों को आपने पैसा वापस किया, मेरे को भी पैसा वापस करो, ये गलत है, ये चीटिंग है। अब आप कस्टमर समझा रहे हो कि भाई ये इनडायरेक्ट टैक्स है, आखिरी बर्डन आपको ही बियर करना होता है। वो अड़ गया, नहीं मेरे को मेरे पैसे वापस चाहिए। गवर्नमेंट बोल रही कैसे समझा जरा, बोले देखो ये, ये आपने अभी सी को भी पैसे वापस करे 11.9, आपने बी को भी पैसे वापस करे 11 रुपीज। अब कस्टमर क्या नहीं कर रहा, इधर से सेल नहीं कर रहा, क्या नहीं कर रहा, सेल तो कर ही नहीं रहा, तो उसका क्या मिसिंग है, आउटपुट टैक्स। अपन समझा रहे हैं भाई तू कस्टमर है, तू बिजनेसमैन कहाँ है, तू आगे सेल कर रहा है क्या, ये लोग आगे सेल कर रहे थे, बी सी को कर रहा था, सी कस्टमर को कर रहा था, तू सेल कर रहा है क्या किसी और को? नहीं मैं सेल नहीं कर रहा, मैं तो कस्टमर हूँ। तो गवर्नमेंट बोल रही इसीलिए तो तेरे को हम वापस नहीं कर पाएंगे, we will not be able to refund anything. अगर रिफंड कर दिया तो यहाँ जीरो हो जाएगा गवर्नमेंट के खजाने में, गवर्नमेंट का खजाना खाली, तो फिर ये इतनी माथाफोड़ी की क्यों? कस्टमर अड़ गया, बोले नहीं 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 मेरे को पैसे चाहिए। अब ध्यान से देखो, आप उसको लीगली समझा रहे हो, उसको बच्चे जैसे समझाओ ना, उसको पूछो कि बी और सी के साथ क्या हुआ। ध्यान से देखो, येलो लाइन समझा रहा हूँ। बी लेके आया यहाँ से पैसे, कितने रुपए, 11.9, तो हमने उसको ये 11 रुपए रिफंड कर दिए क्या? ऐसे ही हुआ। बी लेके आया पैसे सेल के समय 11.9, तो उसके जो पैसे हमारे पास जमा थे वो हमने उसको वापस कर दिए, ठीक है ना। चलो कस्टमर से बोल रहे हैं ठीक है, वो बोल रहा है हाँ। अब सी का समझा, बोले सी कितने लाया? कस्टमर बोल रहा सी लेके आया, अ, 12.60, तो हमने उसकी 11.9 वापस कर दिए, या ऐसा बोल लो उसने नेट पे कर दिया, मतलब वापस हो ही गया ना। रिफंड करने के दो ही तरीके होते हैं, या तो 11.9 रिफंड करो या उससे नेट ले लो, तो नेट लेना ज्यादा बेटर है, रिफंड रोज रोज कौन करेगा। कस्टमर को समझाया, वो लेके आया ये पैसे, बोले हाँ, तो उसके ये पैसे हमने वापस कर दिए एक तरह से, हाँ। अब तू बोल, बोले मेरे को भी वापस कर दो पैसे, 12.6 की मेरे को क्रेडिट दे दो। क्या बोल रहा है वो, 12.6 की मेरे को क्रेडिट दे दो। तो उसको समझा रहे थे इतनी देर से नहीं समझ पड़ रही थी ना, अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। अब उसको बच्चे जैसा समझा रहे हैं अपन, देखो बच्चे जैसा कैसे समझाया अपन ने, अपन ने उसको समझाया देख बी केस में कितनी लाइन है, बोले सर एक ये आने वाली एक जाने वाली, वेरी गुड। चलो सी केस में कितनी लाइन है, सर एक ये आने वाली और एक ये जाने वाली। तेरे इसमें कितनी लाइन है, सर एक ही है जाने वाली। बोले पहले लेके तो आ, वो सब ये नहीं समझ पा रहा था कि वो सेल नहीं कर रहा, उसके पास आउटपुट टैक्स नहीं है, आउटपुट ही नहीं है तो मैं इनपुट कैसे माइनस करूंगा। तो उसको उसकी डायग्राम से समझाया, बोले देख इनके इसमें कितनी लाइन्स हैं, दो, यहाँ कितनी लाइन है, दो, तेरे इसमें कितनी है, एक ही है, तो तू पहले दूसरी लाइन ले आ और ये पैसे ले जा। अब भले उसको लॉ समझ में आया या नहीं आया, उसको ये तो समझ में आ गया कि मेरी एक ही लाइन है, एक ही लाइन है मतलब मेरा पैसा जरूर जमा है, पर मैं कुछ लेके थोड़ी ना आ रहा हूं। तो गवर्नमेंट वापस कब करेगी ये बता दो, गवर्नमेंट क्रेडिट कब देगी, किसको देगी? जब आप क्या करते हो, जब कुछ गवर्नमेंट को आप अगर आप कुछ दोगे तो गवर्नमेंट से आप ले जा सकते हो। तो रूल बोलो, पंच rule sir, give and take. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र जी बोस ने बोला था। सिर्फ तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, मैं ऐसा नहीं बोला था कि मैं, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा तुम तो सोए रहो, तुम तो पोहे खाओ और चाय पियो, नहीं नहीं, उनने बोला था पहले तुम मुझे कुछ दो तो मैं भी तुमको कुछ दूंगा। बोलो हाँ या ना। बोला भी गया world is an ecosystem, world is an ecosystem, आप जो देते हो वो वापस पलट के जरूर आता है। ट्राई करना हो तो किसी को गाली दे के देख लेना, आपको बिल्कुल इकोसिस्टम वही समझ में आ जाएगा। तो गिव एंड टेक का कंसेप्ट किसने लगाया? जीएसटी में या इनडायरेक्ट टैक्सेस में गवर्नमेंट ने लगाया कि इनडायरेक्ट टैक्सेस में हम इसको वापस करेंगे। देखो इधर से ये लेके आ रहा है तो इसको वापस दिया, इधर से ये लेके आ रहा है तो इसको वापस दिया। तो गिव एंड टेक का रूल गवर्नमेंट ने लगाया। अब जैसे ही गवर्नमेंट ने सुना, कस्टमर ने सुना कि मेरे पास तो कुछ भी नहीं, तो कस्टमर उदास हो गया। बोले ठीक है अब मैं देखता हूँ, यहाँ जब तक एक एरो और नहीं ले आऊंगा यहाँ से तब तक मैं नहीं आऊंगा। और बोला हाँ हाँ जा घर जा, कोई बात नहीं। तो समझा के भेजा। अब ये बात किसको मालूम पड़ गई? ए को। क्या मालूम पड़ गई? ये कस्टमर को क्या समझाया था, पहले तू हमको कुछ दे तो सही, तो हमसे वापस ले जा। ये बात किसने सुन ली? धीरे से ए ने सुन ली। ए बोला ए गवर्नमेंट गवर्नमेंट मैं ये लेके आया था ग्यारह रुपए आपके पास, मैंने आपको ये ग्यारह रुपए दिए थे, मुझे पैसे वापस करो। अब इसको समझाओ लल्ला को। कस्टमर को क्या समझाया था, बेटा तेरी एक ही लाइन है इधर बाहर वाली, तेरी अंदर वाली लाइन नहीं है, मतलब गिव वाली लाइन क्रिएट ही नहीं हो रही, मतलब तू क्या नहीं कर रहा, सेल नहीं कर रहा, मतलब तेरा आउटपुट टैक्स सेल टैक्स है ही नहीं, तेरा सिर्फ परचेस करते समय का टैक्स है। ओके, अब ए क्या बोल रहा है, नहीं मैंने तो दिया भी है गवर्नमेंट को, तो मेरा तो हक बनता है, जो तुम कस्टमर को समझा रहे थे मैंने सुना, तुम समझा रहे थे कि पहले हमको तू कुछ दे तो हम तेरे को वापस देंगे। अब ए को समझाओ, ए को क्या समझाए, सर ए के पास यहाँ पे आउटपुट टैक्स तो है, ये सेल टैक्स तो है, पर यहाँ इनपुट टैक्स नहीं है, मतलब जब वो रॉ मटेरियल खरीद के लाया था उसने गवर्नमेंट को कुछ दिया ही नहीं था। अब फिर ये भी ना अपना नमूना है बहुत, वो भी नहीं समझ पा रहा है लीगल वीगल भाषा की, बेटा तेरी क्रेडिट ही नहीं है, कुछ जमा ही नहीं है। तो देखो फिर इसको भी ऐसे समझाओ, देख भाई ए से पूछे, देख बी के कितनी लाइन्स है, बोले एक ये जाने वाली और एक ये आने वाली, तेरी कितनी है, बोले मेरी सिर्फ आने वाली है।
बोलो हाँ यार ये लेके आ रहे हैं, क्यों? क्योंकि कुछ देना है वापस। क्यों देना है? क्योंकि जमा है। अब बता तेरा यहाँ नाम है क्या? ए के नाम से कुछ जमा, बी के नाम से जमा था, सी के नाम से जमा था, तो हम वापस कर रहे थे, तूने कुछ दिया ही नहीं, तेरे नाम पे कुछ जमा है क्या? ये चेक कर, चेक कर। तू ला रहा है ये अच्छी बात है, ग्यारह रुपए लेके आ रहा है, he is giving something, he wants to take something, but what? Government बोल रही भाई तेरा हमारे पास कोई क्रेडिट ही नहीं है, कुछ जमा ही नहीं है, तो हम तेरे को वापस क्या करेंगे? तो पहले उसको सिंपल समझाया, देख तेरी भी एक ही लाइन है जबकि तेरी दो लाइन होनी चाहिए थी, ए के नाम पे भी पहले पैसा जमा होना चाहिए था, फिर जब ए लेके आएगा तो अपन उसको रिफंड कर देंगे, है ना। तो एक आने वाली लाइन, एक जाने वाली लाइन। अब ए के साथ आने वाली है तो जाने वाली नहीं है, कस्टमर के साथ जाने वाली बन रही है तो आने वाली नहीं बन रही, मतलब कस्टमर कुछ दे नहीं रहा है, भले ही उसका क्रेडिट पड़ा हुआ है, ए के साथ उल्टा है, वो दे तो रहा है पर उसका क्रेडिट नहीं है। तो बताओ फाइनल रूल क्या बना? फाइनल रूल क्या बना? फाइनल रूल बना क्रेडिट कब मिलेगी? जब आपके पास आउटपुट टैक्स भी हो और इनपुट टैक्स भी हो। क्या ये इनपुट टैक्स ही आपका क्रेडिट है? हाँ सर, इसी को तो लेस कर रहे हैं क्रेडिट को ही। तो आप ये फार्मूला जो बना रहे हो ये क्रेडिट का नहीं है, ये नेट पेएबल का है कि आप नेट टैक्स कितना पे करोगे। तो देखो बी के केस में बताऊं सर 12.6, 12.6 था ना, हम्म, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा 11.9, सॉरी 12.6, 11.9, 11.9 माइनस 11, तो बी की नेट लाइबिलिटी बनी 90 पैसा। अब सी का बताओ, सी का था सर 11.90 तो इनपुट था, तो 12.6 आउटपुट था। मतलब ऐसा भी बोल सकते हैं क्या बी का इनपुट, बी का आउटपुट ही सी का इनपुट है, बी का आउटपुट ही सी का इनपुट है। हाँ सर ये सेल कर रहा है तो ये परचेस कर रहा है, इसी की क्रेडिट उसको हमने दे दी, तो सी कितना पे कर रहा है 0.70 नेट। बोलो भैया ये नेट दो अमाउंट जा रहे हैं गवर्नमेंट के पास, तो टोटल टैक्स गवर्नमेंट के पास कितना बचा? ए ने दिए थे ग्यारह रुपये, बी ने दिए नब्बे पैसे और सी ने दिए पॉइंट सेवन जीरो। लो टोटल करो तो जरा ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, लो चेक करो तो कस्टमर ने यही टैक्स दिया क्या फाइनली तुम्हारे डायग्राम में, ये रहा फाइनल टैक्स कस्टमर से कितना वसूल किया ट्वेल्व पॉइंट सिक्स, और कस्टमर ये ट्वेल्व पॉइंट सिक्स हमसे वापस चाह रहा था। यही बात समझ में? तो क्या रूल क्या बना सर? गिव एंड टेक का रूल बना। तो क्या हुआ देखो, पहले के सिस्टम और अभी के सिस्टम में क्या अंतर आया। पहले ये क्रेडिट देना शुरू की गवर्नमेंट ने तो गुड्स सस्ते हुए, टैक्स पे टैक्स लगना कम हुआ, तो थोड़ी पॉजिटिविटी आई एनवायरनमेंट में इकोनॉमी के, बट इसके बावजूद कुछ लूपहोल्स थे, कुछ लूपहोल्स थे। क्रेडिट सिस्टम शुरू होने के बावजूद कुछ लूपहोल्स थे। पहले तो ये बताओ ये क्रेडिट सिस्टम समझ में आया, क्योंकि यहाँ से कास्केडिंग इफेक्ट रिमूव होते से ही आपकी गुड्स की वैल्यू कम हो गई और बी को कोई तकलीफ नहीं है, सी को भी कोई तकलीफ नहीं। क्यों? इनडायरेक्ट टैक्स से बर्डन अगले व्यक्ति पे शिफ्ट कर रहे हैं और उनको उनका जो पैसा वो पे करके आ रहा है, बी कितना पे करके आ रहा है ग्यारह रुपए, सी कितना पे करके आ रहा है ग्यारह रुपए नब्बे पैसे, इसकी उनको क्या मिल गई क्रेडिट। बोलो समझ में आया? अब ये जो क्रेडिट का कंसेप्ट है इसके लिए पंच रूल क्या बोलूंगा, तो मैंने अभी लिखा था यहाँ पे, वापस से मैं तीन तरह से बोल सकता हूँ, दो तरह से समझा देता हूँ। चलो पहला, गवर्नमेंट किस रूल पे ये पूरा कंसेप्ट चला रही है।
गिव एंड टेक की सिर्फ टेक? बोलो नील एंड टेक? नहीं नहीं सर, गिव एंड टेक। पहले दो तो हमसे ले जाओ। क्या बोल रही है गवर्नमेंट? पहले हमको दो, हमको कुछ टैक्स दो तो हमसे ले जाओ। मतलब पहले आप हमको आउटपुट दो तो हमसे आपका इनपुट ले जाओ। अच्छा, ये बात, ये मैंने बॉक्सेस क्यों बनाए थे ए बी और सी के, ये समझाने के लिए कि आप एक बार में एक बिजनेसमैन के एंगल से सोचोगे। क्यों भाई, इसका जो सेल है वो इसका परचेज, अगर सबको जोड़ दिया तो मुझे समझ ही नहीं पड़ेगा आप किसका क्वेश्चन पूछ रहे हो। आप मुझसे ये डायग्राम बना के पूछ रहे हो लाओ क्रेडिट बताओ सर, तो मैं बोलूंगा भाई क्वेश्चन अधूरा है। क्यों? आपने बताया ही नहीं कि मुझे कैलकुलेशन किसके लिए पूछ रहे हो, बी के लिए, ए के लिए, किसी के लिए। क्यों? क्योंकि तीनों का डाटा अलग अलग हो गया। मैं वापस से इस डायग्राम को बना रहा हूं, ध्यान से देखना। जब हम ए के लिए लिखते हैं कि उसने सौ रुपये का रॉ मटेरियल खरीदा, दस रुपये उसने प्रॉफिट ऐड किया, ये हो गया एक सौ दस, और इस पर उसने लगा दिया टैक्स ग्यारह रुपये। तो ए बोलता है मेरा सेल टैक्स है ग्यारह रुपये, मैंने परचेस करते समय कोई टैक्स पे नहीं किया और मैं गवर्नमेंट को नेट ग्यारह रुपये जमा करके आऊँगा। ये ए ने करे भी सही। ए ने जब गवर्नमेंट को जमा करे तो ये नाम किसके पड़ा, क्रेडिट किसको मिली, बी को, ग्यारह रुपये की क्रेडिट मिली। आगे की कहानी, फिर बी की बात करते हैं। अब बी बोलेगा ठीक है मेरे को गुड्स एक सौ दस में पड़े, मैं ये हटा देता हूँ क्योंकि गवर्नमेंट इसकी मुझे क्या दे देगी, ग्यारह रुपये की मुझे क्या मिल जाएगी, परचेज की क्रेडिट मिल जाएगी ग्यारह रुपये की। बोलो ना, देखो ये ग्यारह रुपये मैंने यहाँ लिखे ना, और ये एक सौ दस उसकी परचेज वैल्यू मिली। अगर मैं ऊपर एक सौ इक्कीस ले लूंगा तो फिर से कास्केडिंग इफेक्ट होगा, टैक्स पे टैक्स लग जाएगा। उसने अपना नौ रुपये प्रॉफिट जोड़ा, ग्यारह रुपये नब्बे पैसे हुए, सॉरी एक सौ उन्नीस रुपये हुए, ग्यारह रुपये नब्बे पैसे उसका टैक्स बना। ये बेचते समय का टैक्स था eleven point nine zero minus eleven, तो कितना बना, फाइनल टैक्स बना पॉइंट नाइन जीरो। तो बी ये लेके आया गवर्नमेंट के पास, बी ये लेके आया गवर्नमेंट के पास, है ना, ध्यान से देखना। बी ने बोला ये लो पॉइंट नाइन जीरो और जोड़ लो। अब किसका नाम लिख लेना, मेरा नाम हटा के, कि ये पूरे ग्यारह रुपये नब्बे पैसे किसके नाम पे जमा है, सी के नाम पे जमा है। बोलो हाँ या ना। अब सी की बात करते हैं, तो सी का, सी का प्राइस है एक सौ उन्नीस, सी का प्राइस कितना है एक सौ उन्नीस, और सात रुपये उसका प्रॉफिट, टोटल एक सौ छब्बीस, बारह रुपये साठ पैसे का सेल टैक्स, टोटल हो गया एक सौ अड़तीस रुपये साठ पैसे, टोटल हुआ कितना one thirty eight point six zero. उसने परचेस करते समय कितना टैक्स दिया था इलेवन पॉइंट नाइन जीरो, जो वो लेस करना चाह रहा है कितने में से, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स में से। किस में से लेस करेगा वो, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स में से, twelve point six minus eleven point nine, net point seven zero. ये वाला अमाउंट वो गवर्नमेंट के पास लेके आया कि मेरी तरफ से पॉइंट नाइन जीरो के साथ ये पॉइंट सेवन जीरो और रख रहा हूँ, अब मेरा नाम काट के आप नाम लिख लेना किसका, कस्टमर का, मेरा काम खत्म हो गया। अब इस पूरे केस में ध्यान से देखना, मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, मैं सेल टैक्स की जगह अब इसको आउटपुट टैक्स बोल रहा हूँ और परचेज की जगह इनपुट बोल रहा हूँ, क्योंकि इनपुट मतलब परचेज और आउटपुट मतलब सेल ही होता है। तो आउटपुट माइनस इनपुट नेट जमा कर रहे हो आप हर बार।
और खास बात, मेरा आउटपुट ही अगले का क्या बना, इनपुट, मेरा आउटपुट ही अगले का क्या बना, इनपुट। तो क्या मैं सबका एक साथ क्वेश्चन सॉल्व कर दूंगा? नहीं सर, आपको बिजनेसमैन तो डिसाइड करना पड़ेगा। बिना बिजनेसमैन डिसाइड किए आप कभी भी किसी भी बात का आंसर नहीं दे पाओगे इनडायरेक्ट में। तो ये कुछ बेनिफिट देना शुरू किया गवर्नमेंट ने, क्रेडिट का कंसेप्ट शुरू हो गया हुआ। चलो, तो ये हमने दो बात सीखी कि गवर्नमेंट गिव एंड टेक पे चल रही है कि आउटपुट होगा अगर बी का तो ही हम उसको इनपुट देंगे। अब ए के साथ क्या प्रॉब्लम थी, ए का केस बताओ। ए का आउटपुट तो था पर ए का कुछ भी जमा ही नहीं था, तो ए को क्रेडिट दी क्या? सर कुछ जमा ही नहीं है तो क्रेडिट कहां से दूंगा? वेरी गुड। चलो सी का केस, सर सी और बी एक जैसी पोजीशन पे। कस्टमर का केस बोलो, सर कस्टमर के पास क्रेडिट जमा है यहाँ पे 12.6 पर वो कुछ लेके नहीं आ रहा है यहाँ पे, ये कस्टमर की पोजीशन है। तो मतलब फाइनल कंक्लूजन, फाइनल कंक्लूजन, क्या क्रेडिट के लिए आउटपुट होना जरूरी है? क्या सेट ऑफ के लिए, सेट ऑफ किया ना ये आपस में, सेट ऑफ के लिए, डिडक्शन के लिए क्रेडिट होना जरूरी है। तो ऐसा बोलें क्या बिना आउटपुट के इनपुट नहीं, आ, बिना आउटपुट के इनपुट का कोई सेंस नहीं है, बिना इनपुट के आउटपुट का सोर्स नहीं। अब ये ऐसी कुछ कहानी है। साजन बिना सुहागन एक बहुत पुरानी मूवी है, काजोल की मौसी है शायद उसमें, नूतन, वो इसमें लीड एक्ट्रेस थी। आप इसका मतलब समझो, साजन बिना सुहागन, ओहो, आउटपुट बिना इनपुट या इनपुट बिना आउटपुट, वर्ड ही गलत है। अगर आप साजन हो मतलब कोई सुहागन होगी, है ना, मतलब आउटपुट है तो इनपुट होना ही चाहिए, तो ही तो क्रेडिट दूंगा। सुहागन वर्ड है और साजन है ही नहीं, not possible, not possible. मतलब गिव एंड टेक के साथ मैंने दूसरा फंडा बता दिया आपको याद रखने का, साजन बिना सुहागन। तीसरा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, गवर्नमेंट भी यही बोल रही है, तुम मुझे आउटपुट दो मैं तुम्हें इनपुट दूंगा। बोलो हाँ या ना? तो ये तीन अलग अलग किस्से वो बता दिए मैंने आपको ये समझने के लिए कि क्रेडिट का कंसेप्ट इनपुट और आउटपुट दोनों के समय हो तो ही ये लगेगा, वरना नहीं लग पाएगा। आउटपुट है इनपुट नहीं है, सेंस नहीं है, इनपुट है पर आउटपुट नहीं है, सेंस नहीं है, इस तरह का डिडक्शन नहीं हो पाएगा। जैसे कस्टमर को और ए को कोई क्रेडिट नहीं मिल पाई, है ना, कस्टमर के पास आउटपुट नहीं है, ए के पास इनपुट नहीं है। क्लियर? तो दोनों चीजों का होना जरूरी है। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट, ये आपने क्या सीखा? ये पहले तो ये सीखा कि पुराने सिस्टम में क्या होता था, और अब क्रेडिट के सिस्टम में 2004 बोल लो आप, आप और पुरानी बात नहीं कर रहा हूं मैं वैसे तो, और पुराने कंसेप्ट पे भी जा सकते हैं एक्साइज के, बट अपन अभी वैट से शुरू करते हैं 2004 से। 2004 में ये सिस्टम अप्लाई तो हो गया, तो ये सिस्टम अच्छा था। अ, 2005 में, सॉरी 2005 में आया था बेटा, हाँ 2005 से ही अप्लाई हो गया, सब कुछ ठीक था, बढ़िया चल रहा था। फिर गवर्नमेंट को जरूरत क्या पड़ी इस अच्छे वाले सिस्टम को हटा के जीएसटी लाने की। अब लॉजिक समझो, लॉजिक इतना सा है कि आपने एक पढ़ा है कि शेड्यूल सेवन है अपने पास। आपने ये बात डायरेक्ट टैक्स में भी पढ़ी है। शेड्यूल सेवन जो कि पावर्स डिवाइड करता है किसके? गवर्नमेंट के। तो शेड्यूल सेवन कितनी लिस्ट है इसके अंदर याद करो, लिस्ट वन, लिस्ट टू और लिस्ट थ्री। याद आ रहा है कुछ? बेसिक्स में पढ़ा था आपने। लिस्ट वन, लिस्ट टू और लिस्ट थ्री। लिस्ट वन बोलो कौन सी है? सर इसको हमने यूनियन लिस्ट नाम दिया था। क्या नाम दिया था? यूनियन लिस्ट। याद आया क्या कुछ? याद आया क्या कुछ? फिर इसके बाद इस लिस्ट को क्या नाम दिया था सर? स्टेट लिस्ट नाम दिया था। और इस लिस्ट को हमने कॉन्करेंट लिस्ट नाम दिया था। ये डिवाइड क्यों कर रहे हैं इसे तीन? सर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने पावर दिया है कि वो कोई एक्ट बनाए पार्लियामेंट में या स्टेट पार्लियामेंट में, वो तो ठीक है। मुद्दा ये ध्यान से देखना, मुद्दा क्या है, मुद्दा समझना। आपने ये तीन चीजें तो पढ़ी थी, कॉन्करेंट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और स्टेट लिस्ट। अब याद करो आपने इसमें पढ़ा था यूनियन लिस्ट जो है, ये union list are showing the powers of the central government या यूनियन गवर्नमेंट। हाँ सर, यूनियन लिस्ट या लिस्ट वन ये बताती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के क्या क्या, यूनियन गवर्नमेंट के क्या क्या पावर्स हैं। Okay, state list sir state government के क्या क्या पावर्स हैं, कौन कौन सी चीजें ये अप्लाई कर सकते हैं। और concurrent list sir parallel, concurrently दोनों के पास पावर है, सेंट्रल के पास भी और स्टेट के पास भी। ये सब हमने डिटेल में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। अब आप याद करो कि इन तीन लाइंस का पर्पस क्या था। तो हम समझते हैं सर ये तीन जो करे ना हमने, ये जो ये जो स्टेट और सेंट्रल में हमने करा, इसमें हमने पावर डिवाइड किए बेसिकली। क्यों किए सर? अपने यहाँ इंडिया में चलता है थ्री टायर स्ट्रक्चर। क्या चलता है? थ्री टायर स्ट्रक्चर। कैसे? सबसे पहला सेंट्रल गवर्नमेंट, बोलो सबसे पहले किसको माना जाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को। उसके बाद आती है, उसके बाद आती है स्टेट गवर्नमेंट, बोलो हाँ या ना, और उसके बाद लोकल गवर्नमेंट। अब ये थ्री टायर स्ट्रक्चर बोलते हैं। इंडिया में डेमोक्रेसी है और हम किस बेसिस पे काम कर रहे हैं? थ्री टीयर, टीयर बोलते हैं लोग, टीयर बोल लो, स्ट्रक्चर पे। थ्री टीयर स्ट्रक्चर क्या बताता है कि पावर्स आर डिवाइडेड. ये अगर सेंट्रल के पावर्स हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के पावर्स हैं, तो इसमें स्टेट इंटरफेयर नहीं करेगा। ये स्टेट के पावर्स हैं तो सेंट्रल इंटरफेयर नहीं करेगी। तो ये यहीं से क्लियर हो गया था जब हम ये लाइन क्लियर करते हैं कि ये सेग्रीगेशन शो करता है, सेपरेटनेस शो करता है कि ये पावर्स डिवाइडेड हैं, क्योंकि इंडिया में हम थ्री टीयर स्ट्रक्चर पे वर्क करते हैं। अब आप बताओ अगर युद्ध लड़ना है तो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड कर लेगी क्या, स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड कर लेगी क्या कोई बड़ा लॉ लाना है या कुछ करना है, तो नहीं कर पाएगी। तो पावर्स ऑलरेडी डिवाइडेड थे, ये तो पहले भी था। अब क्रेडिट का इस पावर से क्या लेना देना, देखो ध्यान से। कुछ पावर्स ऐसे थे जो यूनियन गवर्नमेंट के पास थे, जैसे कि इनकम टैक्स लगाने का power, income tax central act है कि स्टेट एक्ट है? नहीं सर, सेंट्रल एक्ट है। ओके, कौन सी एंट्री है? एंट्री नंबर 82। फिर थी एंट्री नंबर 84 जिसमें क्या लगता है? एक्साइज ड्यूटी। जिसमें क्या लगता है? एक्साइज ड्यूटी लगती थी सर। चलो एंट्री नंबर 83 सर कस्टम।
कस्टम्स लगता है, ओके। चलो यहाँ एंट्री नंबर 54 था, एंट्री नंबर 54 था, जो कि क्या लगाती थी स्टेट गवर्नमेंट वैट, जिसको सिंपल भाषा में हम क्या बोलते हैं, सेल्स टैक्स। पुराने लोग सेल्स टैक्स बोलते थे। 2005 में वैट आ चुका था, ध्यान रखिएगा। अब क्या हुआ, ये पावर्स डिवाइड हो गए ना, क्रेडिट का सिस्टम चालू होगा, पावर्स डिवाइड होगा, तो सब तो बढ़िया चल रहा था सर। फिर प्रॉब्लम क्या थी जीएसटी की, समझो, ध्यान से सुनना, बहुत इजी इजी केस बता रहा हूँ। क्यों जीएसटी लाना पड़ा? एक तो क्रेडिट का कंसेप्ट होने के बावजूद, वैट का कंसेप्ट होने के बावजूद क्यों जीएसटी लाना पड़ा, ध्यान से देखना। एक्स या मिस्टर पिंकी पिंटू जो है, मिस्टर पिंटू एक मैन्युफैक्चरर है, he has a factory और वो गुड्स प्रोड्यूस करते हैं, रॉ मटेरियल लाते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं, प्रोसेस करने के बाद उसकी सेल वैल्यू डिसाइड करते हैं अपना प्रॉफिट जोड़ के, और इसको सेल कर देते हैं। सेल करते समय गवर्नमेंट बोलती है, सेंट्रल गवर्नमेंट की आपको सबसे पहले तो क्या देनी पड़ेगी, एक्साइज ड्यूटी। क्या देनी पड़ेगी, एक्साइज ड्यूटी देनी पड़ेगी। एक्साइज ड्यूटी सौ रुपये पे मान लो दस परसेंट है तो टोटल हो गया एक सौ दस। अब ये हो गई सेल प्राइस, तो नहीं नहीं सेल प्राइस होती उससे पहले ही स्टेट गवर्नमेंट ने बोल दिया कि वैट लगाओ भैया, तो ग्यारह रुपये वैट लग गया, टोटल कितना हो गया एक सौ इक्कीस। ये बात थी पिंटू की। पिंटू जब रॉ मटेरियल खरीद के लाया था पचास रुपये का, तो भी उसने इस पे एक्साइज ड्यूटी पे की थी पाँच रुपये, टोटल था पचपन, और उस पर उस समय भी इसने वैट पे किया था दस परसेंट से साढ़े पाँच रुपये। अब बताओ पिंटू की पोजीशन कैसी, उसने दो टैक्सेस पे किए, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का और दो स्टेट गवर्नमेंट का, ठीक, यहाँ पे भी किया यहाँ पे भी किया। अब प्रॉब्लम समझो, प्रॉब्लम समझना। मान लो पिंटू सोच रहा था कि मैं क्रेडिट ले ही लूंगा, देखो ये दस रुपये और ये पाँच रुपये ये हो जाएंगे सेट ऑफ, हाँ सर ये एक्साइज से एक्साइज तो हो जाएंगे, तो नेट लाइबिलिटी कितनी बची पाँच रुपये। चलो वैट से वैट बोलूँ, नेट लाइबिलिटी कितनी बची सिक्स पॉइंट फाइव। यहाँ तक तो सब ठीक चल रहा था, पर इमेजिन करो कि ये यहाँ पर नहीं है और सिर्फ वैट है, तो वैट जुड़ गया यहाँ पे पाँच रुपये, टोटल हो गया पचपन रुपये। अब यहाँ वैट है और एक्साइज ड्यूटी भी है मेरे पास इधर, क्या ये आपस में सेट ऑफ होंगे? नहीं हो पाएंगे। कारण बता दो सर, ये स्टेट गवर्नमेंट के पास जमा है और आपको पे अभी सेंट्रल गवर्नमेंट का टैक्स करना है, तो सेंट्रल का टैक्स स्टेट से कैसे एडजस्ट होगा? स्टेट गवर्नमेंट एडजस्ट करने देगी क्या? पिंटू आया गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के पास, वो मुरी क्रेडिट जमा है पांच रुपए वापस कर दो, मुझे एक्साइज ड्यूटी से सेट ऑफ कर दो, तो क्या बोला जाएगा? नहीं नहीं नहीं, ये सेट ऑफ तो नहीं हो पाएगा, ये सेट ऑफ तो नहीं हो पाएगा। उल्टा भी हो सकता था, मैं यहाँ पे एक्साइज ड्यूटी लिख देता हूँ, चलो वैट की जगह, इस पे एक्साइज ड्यूटी आपने पे की पाँच रुपये और यहाँ आपको वैट पे करना है, एक्साइज ड्यूटी नहीं लग रही है सपोज, यहाँ आपको वैट पे करना है दस रुपये। छोटा एग्जाम्पल करते हैं, चलो ऐसे समझो, रॉ मटेरियल पचास रुपये, एक्साइज ड्यूटी उस पर पाँच रुपये पे की, आपने पचपन रुपये पे ये प्रोडक्ट खरीदा, रॉ मटेरियल खरीदा, इसको आपने सेल करने का सोचा सीधे सौ रुपये में। आप ट्रेडर हो suppose, you are not a manufacturer, you are a trader, trader के ऊपर एक्साइज ड्यूटी लगती ही नहीं है, तो सौ पे दस जोड़ा एक सौ।
सॉरी, क्या ये पांच रुपए और ये दस रुपए आपस में सेट ऑफ हो पाएंगे? सर एक आउटपुट एक इनपुट है, हो तो जाना चाहिए, बट ये आउटपुट किसके पास है? सर ये स्टेट गवर्नमेंट का है, ये इनपुट किसका है? सर ये सेंट्रल गवर्नमेंट का। जब ये दस रुपए लेके पिंटू आएगा, कहां पर जाना है इसको? जाना है स्टेट गवर्नमेंट के पास है। पैसा किसके पास पड़ा है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। क्या ये आपस में एडजस्ट हो रहा है? क्या ये पांच रुपए यहां आ गए सेल प्राइस में? ये बताओ पहले तो। एक्साइज ड्यूटी भी एक टैक्स ही, क्या वो यहाँ सौ रुपए में आ गई? यहाँ सर आ गई। इस पे फिर से क्या ले मारा तुमने? फिर से वैट ले लिया, मतलब टैक्स पे टैक्स तो फिर से लग गया सर। यस, हाँ या ना? मतलब कुछ इस तरह की प्रॉब्लम थी कि क्रेडिट का कंसेप्ट अप्लाई तो हो रहा था, पर फिर भी पूरी क्रेडिट्स, हर तरह के टैक्स की क्रेडिट नहीं मिल रही थी। और एग्जांपल दे रहा हूं, I am a chartered accountant, I purchased a computer, I purchased a computer for my office, है ना, फोर्टी थाउजेंड का कंप्यूटर था, वो फोर थाउजेंड रुपीज मैंने वैट पे किया, टोटल कंप्यूटर पड़ा फोर्टी फोर थाउजेंड का। ओके, अब मैं सीए हूं, I provide what? I provide service. और जब भी मैं सर्विस देता हूं, दस हजार रुपये मान लो मैंने सर्विस दी, तो बारह, अ, पंद्रह सौ रुपये मेरा इसमें मैंने सर्विस टैक्स जोड़ा। क्या जोड़ा? पंद्रह परसेंट का सर्विस टैक्स जोड़ दिया। अब ये मेरा आउटपुट है, ये आउटपुट है और ये इनपुट है। बट प्रॉब्लम बता दूं सर, वैट जो है ना वो स्टेट गवर्नमेंट का एक्ट है और सर्विस टैक्स जो है ना वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है। सेट ऑफ कैसे होगा? आप सेट ऑफ करवाने आए कि पंद्रह सौ रुपये ले लो, तो ये लेके किसके पास जाना है? आपको जाना है सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल एक्ट था ये। अब पैसे किसके पास पड़े? स्टेट गवर्नमेंट के पास। क्या ये आपस में सेट ऑफ हो रहे हैं? नहीं हो रहा है। तो ये चार हजार रुपये का जो मैं टैक्स पे करके लाया, ये तो असेट है, ये चार हजार रुपये मैं किससे रिकवर करने की कोशिश करूंगा? कस्टमर से। क्या मुझे सर्विस देने के दौरान क्या इसकी कोई क्रेडिट मिली? नहीं मिली। बोलू आया ना, समझ में आया? तीसरा केस देखो, केस थ्री। इसने एक्स ने वेस्ट बंगाल से गुड्स खरीदे। ये कहाँ का है? एक्स, एक्स एमपी का है। क्या ये इंटर स्टेट परचेज है? हाँ सर, इंटर स्टेट सेल है मतलब हाँ। तो इंटर स्टेट सेल पे लगता था सीएसटी, क्या लगता था? सेंट्रल सेल्स टैक्स। तो इसने सौ रुपए के गुड्स खरीदे, दो परसेंट का रेट था, तो एक सौ दो में इसको गुड्स मिल गए। किसको? एक्स को। अब एक्स इसको सेल कहाँ कर रहा है? एमपी के एमपी में। एक्स बैठा है इंदौर में और वो सेल कर रहा है देवास वाले कोई, मतलब एमपी के एमपी में। तो अब कौन सा टैक्स लगेगा सर? अब लग जाएगा आपके ऊपर वैट।
अब प्रॉब्लम समझो, वो दो सौ रुपये में गुड सेल करना चाह रहा है, वैट लग गया चार परसेंट से तो आठ रुपये यहाँ जुड़ गए, टोटल हो गया दो सौ आठ। दो सौ आठ के गुड्स उसने देवास वाले को सेल कर दिए, ठीक है। अब एक्स बोल रहा है सर ये मेरा आउटपुट है आठ रुपये, मैंने कहा हाँ भाई। सर ये मेरा इनपुट है दो रुपये, हाँ, पर ये इनपुट किस सेंट्रल सेल्स टैक्स का है, जबकि ये किसका है, वैट का, क्या ये आपस में सेट ऑफ हो पाएगा? एक और प्रॉब्लम है इसमें, ध्यान से सुनना। ये दो रुपये किसके पास जमा है बता सकते हो? सेंट्रल सेल्स टैक्स के दो रुपये किस गवर्नमेंट के पास जमा है? वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के पास जमा है। किसके पास जमा है? वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के पास जमा है ये। ऐसा क्यों सर? ऐसा इसलिए कि पहले टैक्स ओरिजिन बेस लगता था। ओरिजिन बेस मतलब जहां से ये ट्रांजेक्शन हो रहा है वो गवर्नमेंट टैक्स कलेक्ट करेगी इंटर स्टेट सेल या परचेज में। अब कैसा है सर? अब कंजम्पशन बेस्ड है। कंजम्पशन मतलब जहां पे आप जा रहा है ना वो वाली गवर्नमेंट का अधिकार बनता है। अब पहले पुरानी बात करते हैं पहले, चलो अब ओरिजिन बेस्ड टैक्स में ये दो रुपए किस गवर्नमेंट के पास डिपॉजिट है? वेस्ट बंगाल। और आपको ये टैक्स किसको देना है सर? एमपी गवर्नमेंट को देना है। अब प्रॉब्लम बता दो, क्या ये इनपुट है क्या आपके पास? ये इनपुट है ही नहीं सर। आप एमपी गवर्नमेंट के पास बोल रहे हो ये लो मेरे आठ रुपए तो मेरे दो रुपए वापस कर दो। एमपी गवर्नमेंट बोल रही है कौन से दो रुपए? अरे बोले वो वेस्ट बंगाल से परचेज किया था मैंने, पे किया था। बोले बेटा वो तो वहां जमा हो गए। कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। तो क्या यहाँ कोई पैसा जमा है? नहीं है। देखो मैंने दो तीन केस बताया आपको, इसको वापस से पढ़ेंगे, मैंने आपको समझाने के लिए बताया कि क्यों जीएसटी का आना जरूरी था। क्या मल्टीपल टैक्स थे पहले तो बताया, एक्साइज, वैट, ऑक्ट्रा, न जाने कितने टैक्स। फिर एक टैक्स के ऊपर वापस टैक्स लग जाता था। अभी भी देखो यहाँ पे ये दो रुपए अगर मेरे को स्टेट गवर्नमेंट नहीं देगी तो बिजनेसमैन का स्टेटमेंट बोलो, या तो तुम मेरे को क्रेडिट दे दो, नहीं तो मैं अपने कस्टमर से वसूल करूंगा। तो ये दो रुपए उसने कहाँ जोड़ दिए होंगे कॉस्ट में, तो क्या वो यहाँ दो रुपए शामिल है? बिल्कुल, क्योंकि उसको तो अगले कस्टमर से वसूल करना है। तो दो रुपए पे वापस आठ रुपए मतलब चार परसेंट से कुछ ना कुछ टैक्स तो जुड़ ही गया, फिर से कास्केडिंग इफेक्ट हो गया। फिर स्टेट गवर्नमेंट की प्रॉब्लम, फिर मल्टीपल टैक्सेस, व्यापारी माथा पकड़ के बैठा हुआ है, वो बोल रहा है मेरे दस स्टेट में ऑफिस है, हर जगह का वैट वैट अलग अलग है। वैट काय पे लगता था? सेल पे, और किसका एक था? सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट का। अब इतनी सारी माथा पच्ची में सोचता था यार मैंने बिजनेस ही क्यों खोला। फिर वन नेशन वन टैक्स का कंसेप्ट नहीं लग पा रहा था, मल्टीपल टैक्सेशन सिस्टम हो रहे थे, कास्केडिंग इफेक्ट। अभी भी ये क्रेडिट का कंसेप्ट आ जाने के बाद भी गवर्नमेंट ने ये क्रेडिट का कंसेप्ट तो दिया, पर अभी भी क्रेडिट का कंसेप्ट पूरी तरह से अप्लाई नहीं हुआ। मैं आपको एक्ट के नाम और बता देता हूं तो आपको ये सारे एग्जाम्पल्स भी क्लियर हो जाएंगे। देख लो, सेंट्रल गवर्नमेंट लेती है एक्साइज ड्यूटी, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या लेती है? एक्साइज ड्यूटी लेती है, ध्यान रखना। और कौन सा टैक्स लेती है सर? कस्टम लेती है, कस्टम।
और कौन सा एक्ट सेंट्रल है सर? इसके अलावा सर्विस टैक्स था पहले, आपको मालूम होगा, सुना होगा आपने। चलो state government, sir state government भी लेती है एक्साइज ड्यूटी। अब ये काय पे लेते हैं एक्साइज? ये लेते हैं सर शराब पे। आपको ध्यान हो तो अभी भी शराब के ठेके सबसे पहले खोले गए कोविड में, बताओ क्यों? कोविड में शराब के ठेके सबसे पहले क्यों खुले? ना मंदिर खुले, ना मस्जिद खुली, ना स्कूल खुले, ना कोचिंग क्लासेस खुली, सबसे पहले क्या खुला? बोले दारू के ठेके। क्यों भाई? क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट को उससे क्या मिलता है? एक्साइज ड्यूटी। क्या मिलता है? एक्साइज ड्यूटी मिलती है। और सर इनको पुराना एक्ट था इनका वैट, और सर ऑक्ट्रॉय, और सर एंट्री टैक्स। ठीक, समझ में आ रही है बात। अब इनके अलग अलग एक्ट थे, तो अब क्या हो रहा है? Multiple act, multiple duties, customer परेशान हो रहा है। और कैसे हो रहा बता रहा हूँ, देखो ध्यान से, और ध्यान से सुनना। <laughs> अभी अपन ने ये सीए वाला एग्जाम्पल लिया ना अपना, कि मैं कंप्यूटर खरीद के लाया तो मैंने वैट पे किया। अब ये वैट जो है ये काय पे लगता था? गुड्स पे। और मैं क्या प्रोवाइड कर रहा हूँ? सर्विस। तो ये आपस में भी सेट ऑफ नहीं हो रहा है गुड्स और सर्विस का। ये भी लिख देता हूँ मैं। एक्साइज ड्यूटी लगती थी किस पे? गुड्स पे। कस्टम भी काय पे लगता है? गुड्स पे। सर्विस टैक्स काय पे लगता है? सर्विसेज पे। वैट का एक्साइज ड्यूटी यहाँ भी काय पे लगेगी? गुड्स पे। यहाँ गुड्स पे, ये गुड्स पे और ये भी गुड्स पे। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कब लगता था? तो एक्साइज ड्यूटी लगती थी, ध्यान रखना, ये बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ। एक्साइज ड्यूटी लगती थी गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग पे, मतलब क्या सेलर कौन होना चाहिए? सेलर मैन्युफैक्चरर होना चाहिए, मतलब जो रिटेल वाले हैं वो नहीं, वो नहीं। तो फिर वैट काय पे लगता था सर? वैट लगता था ऑन सेल। कोई भी आदमी, कोई भी, चाहे मैन्युफैक्चरर हो, रिटेलर हो, होलसेलर, कोई भी बेचेगा तो वैट देना है, ठीक है। यहाँ भी एक्साइज ड्यूटी किस पे लग रही है? गुड्स पे तो लग रही है, और वो भी कौन से पे? सिर्फ अल्कोहल पे, और वो भी कब? जब आप इसका बिजनेस कर रहे हो। कस्टम काय पे लगती थी? इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे लगती है, तो आपको मालूम ही है। सर्विस टैक्स भी काय पे लगता था? फॉर प्रोवाइडिंग द सर्विस. जब आप सर्विस प्रोवाइड करोगे तो आपको ये सर्विस टैक्स लगेगा। ये सब गुड्स पे लगी रहे थे। एंट्री टैक्स एंट्री के समय लगता। तो ये अलग अलग आपके क्या होगा, ये इनको बोला जाता है टैक्सेबल इवेंट। क्या बोलते हैं? जैसे एक्साइज अगर मैंने बोला कि मैन्युफैक्चरिंग पे लगता था, तो बताओ ड्यूटी कब इंपोज होगी? सर जब गुड्स मैन्युफैक्चर होंगे। जब कस्टम ड्यूटी की बात करते हैं हम बोलते हैं जब इंपोर्ट होगा, तो हम क्या देख रहे हैं? वो इवेंट, वो मोमेंट जब आपकी टैक्स लायबिलिटी आ जाती है। सिंपल, जैसे हम चार्जिंग सेक्शन देखते हैं ना इनकम टैक्स में, एक तरह का चार्जिंग सेक्शन ही हो गया कि किस मोमेंट पे आपके ऊपर ये लायबिलिटी अराइज होती है, ये समझना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सब अलग अलग एक्ट थे जो मैंने एग्जाम्पल में दिए। सीएसटी छूट गया बेटा एक और, सीएसटी एक्ट सेंट्रल था, ये भी लगता काय पे था? गुड्स पे ही, पर अंतर समझना, ये भी गुड्स पे, ये भी गुड्स पे, वैट भी सेल टैक्स ही था, इसको वैट को सेल टैक्स ही बोलते थे। तो फिर अंतर क्या था? देखो ये स्टेट गवर्नमेंट का था, सेंट्रल का था, इसके अलावा एक बड़ा अंतर बताता हूँ। ये लगता था इंटर स्टेट सेल पे।
जीएसटी काय पे लगता था? इंटर स्टेट सेल या परचेज पे, और वैट काय पे लगता था? इंट्रा स्टेट सेल पे। क्या मतलब, क्या अंतर क्या बता दो। इंटर स्टेट दो स्टेट के बीच में हो रही है, इंट्रा विद इन हो रही है, देवास इंदौर, देवास भोपाल, सर ये इंट्रा है। वेस्ट बंगाल एमपी, सर ये जयपुर एमपी, सर ये इंटर है। तो अभी हमने सीएसटी का प्रॉब्लम समझा। अब तुमने इंटर स्टेट परचेज कर ली तो तुम्हारा इनपुट तो आ गया दो परसेंट, पर ये कहाँ जमा है? वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के पास जमा है। जबकि सेल कहाँ की तुमने? देवास में, मतलब एमपी में, तो तुमको क्या लग गया? वैट। अब ये आपस में सेट ऑफ हो ही नहीं पा रहा है। सोचो, मल्टीपल टैक्सेस, एक से ज्यादा टैक्सेस होने की वजह से क्रेडिट का कंसेप्ट लगाना मुश्किल, एक से ज्यादा गवर्नमेंट को टैक्स जा रहा है, इसमें प्रॉब्लम, मल्टीपल ओकेशन आ गए टैक्स के, बनाओ मैन्युफैक्चर करो तो टैक्स, बेचो तो टैक्स, इंपोर्ट करो एक्सपोर्ट करो तो टैक्स, सर्विस प्रोवाइड कर लो तो सर्विस का वैट से सेट ऑफ नहीं हो रहा, वैट का सर्विस टैक्स से सेट ऑफ नहीं हो रहा, क्योंकि गवर्नमेंट अलग अलग है। तो क्या करना था? वन नेशन वन टैक्स। क्या करना था? वन नेशन वन टैक्स। क्या करें सर? इन सबको किसी एक सर्कल में ले आओ ताकि ये आपस में सब एक दूसरे से सेट ऑफ हो पाए। तो क्या होगा सर? मल्टीपल टैक्सेस हटाओ और एक अवतार लाओ किसका? जीएसटी का। तो इन सब का खून कर दो, इन सबको मार डालो और इन सब की आत्मा को डाल दो जीएसटी नाम के शरीर में, ताकि ये जितने दुर्गुण थे इन आत्माओं, इन शरीरों के, ये सब अलग अलग शरीर थे, इन सबको मार डाला अपन ने, इनकी आत्मा इकट्ठी करके अपन ने जीएसटी में डाली ताकि इन सब के जितने भी डिसएडवांटेज डिसएडवांटेज थे वो यहाँ पर आके खत्म हो जाए। और हमने एक नया जन्म दे दिया उसको, एक नया जन्म दिया एक नए व्यक्ति को, वो था जीएसटी। बोलिए भैया, तो ये थी इसकी कहानी कि क्यों क्रेडिट का कंसेप्ट होने के बावजूद क्यों लाना पड़ा। तो पहले क्रेडिट का कंसेप्ट समझना जरूरी है। ये क्रेडिट समझ में नहीं आएगी कि क्रेडिट क्या था, गिव एंड टेक कैसे हो रहा था, गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा है जा रहा है, तो फिर आपको समझ पड़ता है कि अच्छा गवर्नमेंट के पास पैसा आ रहा है जा रहा है तो क्रेडिट का कंसेप्ट लग रहा है। क्रेडिट का कंसेप्ट लग तो रहा था, बट इतने टैक्सेस होने की वजह से, मल्टीपल फॉर्मेलिटीज होने की वजह से, प्रोसीजरल कंप्लायंसेस बहुत थी, टाइम बहुत था, डिपार्टमेंट बहुत सारे थे, आदमी घूम घूम के परेशान हो जाए। हर चीज का तो हर महीने हर चीज की लाइबिलिटी आती। कभी बोलते थे एक्साइज का टैक्स पे करो, कभी बोलते थे वैट पे करो, कभी बोलते सीएसटी का रिटर्न भरो, कभी बोलते सर्विस टैक्स का रिटर्न भरो। तो ये क्या है, रोज ही व्यापारी बिजनेस करने से आया तो टैक्स टैक्स खेलता था। गवर्नमेंट को लगा कि इन सबसे छुटकारा दिलवाना पड़ेगा, तो इन पापात्माओं को खत्म करो और एक पुण्य आत्मा को जन्म दिया, वो था जीएसटी। फर्स्ट जुलाई 2017 से ये अप्लाई हुआ। ये एक पहला एमसीक्यू मैंने आपको बता दिया, this is your first MCQ. मैंने जीएसटी में वो मॉड्यूल बेस्ड अभी कुछ नहीं पढ़ाया है, आपको पहले कंसेप्ट बताया कि जीएसटी में क्या समझ रहे हैं हम, क्यों ये कंसेप्ट लाए, क्रेडिट का कंसेप्ट। फिर क्रेडिट के बाद फिर से एक बड़ा चेंज क्यों लाना पड़ा जब क्रेडिट का कंसेप्ट ऑलरेडी 2005 में लाया जा चुका था वैट के थ्रू। ये समझ में आया। एक्साइज में भी क्रेडिट का कंसेप्ट था, ऐसा नहीं कि नहीं था, बट पर ये प्रॉब्लम कि वैट और एक्साइज आपस में सेट ऑफ नहीं हो रहे हैं, सर्विस टैक्स और वैट आपस में सेट ऑफ नहीं हो रहे हैं, सीएसटी और वैट आपस में सेट ऑफ नहीं हो रहे हैं। सेट ऑफ का मतलब सर ये जो घटा रहे हैं ना अपन, इनपुट माइनस आउटपुट, ये सेट ऑफ ही तो कर रहे हो।
कट ऑफ नहीं हो रहा है मतलब ये क्रेडिट लेस नहीं हो पा रही ना, बोलो हाँ या ना। ये था आज का ये बेसिक एक लेक्चर। अब इसके आगे हम अगर मॉड्यूल बेस्ड चलते हैं तो हम उस मॉड्यूल के बेसिस पे ये देखना शुरू करेंगे। तो ये आप चाहो तो इस डायग्राम से नोट करना जरा सा, ये समझने के लिए कि क्रेडिट कैसे चलती है। ये डायग्राम मैंने गवर्नमेंट के एंगल से बनाया। गवर्नमेंट के पास इतने रुपए बी के जमा थे, फिर सी के जमा हुए तो बी का नाम हट जाएगा, सी का नाम सी जैसे ही पैसे जमा करेगा, सी पैसे जमा करेगा, किसका नाम आ जाएगा, कस्टमर का। तो ये दो अलग अलग डायग्राम भी यहाँ पर दिए। और अब मैं इस लाइन को ठीक कर रहा हूँ जो बिजनेसमैन बोल रहा था। बिजनेसमैन क्या बोल रहा था, या तो मैं नेक्स्ट कस्टमर से लूंगा या आप वापस करो। इसको थोड़ा और ठीक करते हैं, नेक्स्ट कस्टमर की जगह ऐसा बोलूं क्या, या तो मैं कॉस्ट में ऐड कर दूंगा या फिर आप मेरे को रिफंड दो। देखो यहाँ कॉस्ट में ऐड हो रहा था, ये ग्यारह रुपए कॉस्ट में आ गए थे, ये तेरह रुपए यहाँ आ गए थे क्या, या तो कॉस्ट में ऐड करेगा। बिजनेसमैन क्या बोलेगा, इनडायरेक्ट टैक्स है, मुझे तो पैसा वापस चाहिए ही चाहिए, कोई मेरी जेब से थोड़ी ना बियर करूंगा मैं। गवर्नमेंट बोली चल ठीक है तू कस्टमर से वसूल कर, तो ये हालत हो जाएगी। तो गवर्नमेंट बोली अच्छा चल रुक रुक रुक, हम तेरे को वापस करेंगे। तो देखो यहाँ ग्यारह रुपए ऐड हुए क्या, नहीं, यहाँ हमने एक सौ दस रुपए ही लिए, यहाँ भी एक सौ उन्नीस रुपए ही लिए, क्योंकि इन दोनों अमाउंट्स की वो मुझे क्या दे रहे हैं, क्रेडिट दे रहे हैं। आई बात समझ में? चलो तो पहले यहां तक पढ़ो, फिर इसके आगे का पार्ट हम कंटिन्यू करेंगे मॉड्यूल से, ठीक है। तो क्रेडिट का कंसेप्ट समझना तो लॉजिक समझ में आएगा कि क्यों लाए। फिर इसके फीचर वीचर अभी पढ़ेंगे सभी, वन नेशन वन टैक्स और पार्लियामेंट ने क्या किया, नरेंद्र मोदी ने क्या किया और कैसे आया और कितनी प्रॉब्लम्स थी लाने में, ये सब समझेंगे। पर आज बेसिक पढ़ा कि जीएसटी का पर्पस क्या था, मल्टीपल टैक्सेस हटाने के लिए। अगर आप इसको थोड़ा सा इससे देखोगे तो कुछ चीज़ें हमने पढ़ ली, जैसे पहला टैक्स की डेफिनेशन हो गई, मेरा क्वेश्चन वन, ये एमसीक्यू में आ सकता है आपसे, मतलब थ्योरी तो मुश्किल है फिर भी पढ़ो। टैक्स में भी डिफाइंड है, फटाफट थोड़ा सा मैंने आपको थोड़ी सी डिफरेंट डेफिनेशन दी, इन्होंने इसको ऐसा लिखा, pecuniary burden laid upon individual या property owners to support the government, a payment exacted by a legislative authority, किसी एक्ट के थ्रू, किसी लेजिस्लेटिव अथॉरिटी के थ्रू आप जो पेमेंट रिकवर करते हो। It is not a voluntary payment, तो मैंने कंपलसरी लिखी दिया था। It is not a donation, ध्यान रखना ये दान नहीं दे रहे हो गवर्नमेंट को, it is compulsory, इसीलिए लिखा इन्फोर्स्ड कॉन्ट्रीब्यूशन और कंपलसरी थ्रू एन एक्ट, मतलब किसी लेजिस्लेटिव अथॉरिटी से ही ये बनाया गया। तो चार वर्ड याद कर लेना, pecuniary burden to support government through या एग्जेक्टेड बाय, एग्जेक्टेड बाय मतलब इम्पोज्ड बाय भी बोल सकते हो, लेजिस्लेटिव अथॉरिटी या through an act. It is not a voluntary payment और कॉन्ट्रीब्यूशन और donation but an enforced contribution, जबरदस्ती लिया जाएगा। बोलो भैया, ताकि गवर्नमेंट भी आपको सर्विसेज दे पाए। चलो दो तरह के टैक्सेस हमने पढ़ी लिए, डेफिनेशन टू मार्क्स, टू मार्क्स के लिए तैयार कर लेना, दो नंबर के लिए। Direct tax is the kind of charge which is imposed directly on the tax payer and paid directly to the government, जिसके ऊपर लगाया गया। तो ये शिफ्ट नहीं किया जा सकता, कैन नॉट बी शिफ्टेड। बोलो हाँ या ना। और इसका एग्जाम्पल है इनकम टैक्स। इनडायरेक्ट टैक्स बोलो, इनडायरेक्ट टैक्स वो है जिसको शिफ्ट किया जा सकता है। In indirect tax is one which can be shifted. इसका इंसिडेंस जो है फाइनल, वो कौन बियर करेगा? कंज्यूमर, जो अल्टीमेटली कंज्यूम करता है। जबकि इंटरमीडिएरी की लायबिलिटी है, इमीडिएट लायबिलिटी किसकी है? किसी और व्यक्ति की। बोलो जैसे कि मैन्युफैक्चरर या सर्विस प्रोवाइडर, जिसको हमने क्या बोला? इंटरमीडियरी। तो ये डेफिनेशन जरा जरा सी दो दो लाइन की याद कर लेना। इस टैक्स को एक और नाम दिया गया, अब बोला गया सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस क्या हैं? कंजम्पशन टैक्स। ये आपका एक एमसीक्यू हो गया कि इनडायरेक्ट टैक्सेस को क्या बोला जाएगा? Consumption tax. कंजम्पशन मतलब जहां कंज्यूम होगा वहां पे टैक्स लगेगा। इसको मैं समझाऊंगा अभी, कंजम्पशन और ओरिजिन बेस्ड और कंजम्पशन बेस्ड, अभी समझना बाकी है हमको। मैंने अभी एक एग्जाम्पल जरूर दिया था आपको, ये देखो, ये वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के पास जा रहा था टैक्स, जहां से गुड्स चले, जहां से चले मतलब ओरिजिन बेस्ड, जहां से ये ट्रांजैक्शन शुरू हुआ। कंजम्पशन बोलते तो एमपी कंजम्पशन था, एमपी में ट्रांजैक्शन एंड हुआ। इसको हम समझेंगे अभी वापस से। ये रिग्रेसिव है, ये हमने पढ़ ही लिया, ये एक लाइन ले लेना बस, यहां तक बहुत है। बोलो हाँ या ना। नेक्स्ट, फर्स्ट जुलाई 2017 से बहुत बड़ा शिफ्ट करा इंडिया ने अपने आप को जीएसटी पर, हमने इसको विटनेस किया। ये आपका एक एमसीक्यू हो गया, ये आपका एक एमसीक्यू हो गया। ये अप्लाई कब से हुआ था? जीएसटी एक्ट, ठीक है। चलो आगे, ये हो गया डायरेक्ट इनडायरेक्ट, है ना। ये डेफिनेशन ये याद कर लेना, टू मार्क्स में ये डिफरेंस याद कर लेना, डायग्राम बहुत अच्छा है, ये सब छोड़ देना। चलिए फीचर्स क्या इनडायरेक्ट टैक्स है, देखो सबसे पहला इंपॉर्टेंट फीचर्स है, सबसे इंपॉर्टेंट तो इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू है सर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बोले तो सर सबसे बड़ा फीचर यही है कि ये इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू, क्योंकि मोर देन 50% कॉन्स्टिट्यूट करता है। तो ये ले लेना लाइन पीछे की, आगे वाली छोड़ देना। वैसे तो ये वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया में इसी तरह से। अब देखो ये लिख लो, ये, ये आपका होमवर्क हो गया, लिखो question, what are the, what are the, पहला चैप्टर में थ्योरी ज्यादा है, हाँ, फीचर्स जो आपको एग्जाम में आ सकती है, what are the features of indirect tax, of indirect tax. बोलो भैया, आई समझ में बात। अब आपके पास इसमें टोटल है आठ पॉइंट तो यही दिख रहे हैं, तो इस पर हर एक पे एक या दो लाइन लेनी है। मैं आपको इसका कंसेप्ट कंसेप्ट बता देता हूँ, आपको एक या दो लाइन लेनी है, थोड़ा सा आप भी डिसाइड करना, मैं भी टिक करता हुआ चलता हूँ। चलिए, टैक्स ऑन कमोडिटी सर्विसेज तो हो गया, it is levied on, levied का मतलब होता है लायबिलिटी ऑन।
It is levied on, levied word use करना, हाँ, मैन्युफैक्चर commodities, it is levied on commodities on manufacture, purchase, sale या इंपोर्ट एक्सपोर्ट। आप देख चुके हो, एक्साइज, कस्टम, सर्विस, ये सब देख चुके हो, इसीलिए इसको कमोडिटी टैक्सेशन भी बोला जाता है और ये सर्विसेज पर भी लगाया जाता है, सर्विस टैक्स था ही। Shifting of burden, clear cut, clear shifting है ये तो, मैं किसी अगले व्यक्ति पर अपना बर्डन तो शिफ्ट करूँगा ही करूँगा। नो परसेप्शन और डायरेक्ट पिंच, पिंच होता है चिमटी, दर्द, चिमटी नहीं खुड़ रही, क्यों भाई? आपने होटल का बिल पे किया, टोटल एक सौ बीस रुपए, टोटल एक हजार रुपए, टोटल दस हजार रुपए, आपने कभी नहीं पूछा इसमें टैक्स कितना है। आपने लक्स खरीदा, कभी नहीं पूछा टैक्स कितना है। आपने क्लोथ्स खरीदे, कभी नहीं पूछा टैक्स कितना है। कभी हम ये नहीं पूछते। तो हमको डायरेक्ट पिंच नहीं होता, जो डायरेक्ट टैक्स में हमको तकलीफ होती वो इनडायरेक्ट में होती नहीं, क्योंकि वो तो बिल बनता है ना। आपने यहाँ विद्योदय पे कोचिंग ज्वाइन की तो इसमें जीएसटी है आपका, ऑलरेडी टैक्स जमा है, हमारे पास उतना परसेंट कम आएगा जितना कि टैक्स है उसमें। तो आपको फीस फीस लगता है कि फीस है, फीस नहीं हो, फीस प्लस जीएसटी है वो। अब ये जीएसटी तो चला गया, आपको तकलीफ हो रही है, अरे यार गवर्नमेंट ने अठारह परसेंट टैक्स ले लिया यार, पिंच महसूस नहीं होता, मालूम नहीं पड़ता। ये तो मैंने बताया तो अब तकलीफ होगी, आज रात को नींद नहीं आएगी कि अठारह परसेंट तो जीएसटी दिया है हमने, जिसका ना मेरे से लेना है ना आपसे, गवर्नमेंट के पास चला गया। चलिए तो क्या बोलेंगे, tax payer does not perceive a direct pinch while paying indirect tax, ऐसा लिख देना, और इसके साथ ये वाली लाइन जोड़ देना सिंस वाली। तो ये मेरी पहली लाइन है, ये मेरी दूसरी लाइन है। Since value of indirect tax is included in the price of the commodity. तो आपको कभी ध्यान ही नहीं जाता कि मोबाइल में जीएसटी कितना है, आपको ध्यान ही है सिम का जो वाउचर डलवा रहे हो उसमें जीएसटी कितना है। हमारे घर पे जो वाईफाई कनेक्शन ले रखे हैं हमने, उस पर जीएसटी का बहुत बड़ा अमाउंट है, चेक करना एक बार आज। इन्फ्लेशनरी है, हाँ महँगाई तो बढ़ेगी। आज क्यों होता है देश में कि जरा सा पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ते हैं और महँगाई बढ़ने लग जाती है, क्योंकि वो कनेक्टेड है सब। पेट्रोल डीजल पे भी बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस तो लग ही रहे हैं, आप जानते ही हो, पेट्रोल महँगा ही इसीलिए, डीजल महँगा ही इसीलिए। और इन्फ्लेशनरी क्यों होता है समझो, कभी भी कभी भी कमोडिटीज और सर्विसेज पे अगर टैक्स लगेगा ना तो ऑल राउंड इकोनॉमी पे उसका फर्क आएगा। बहुत एग्जाम्पल से समझाता हूँ, बहुत छोटा सा आपको मालूम भी है वैसे। मान लो पेट्रोल के भाव बढ़े तो आपको मालूम ही होगा अपना ये जो ट्रांसपोर्ट वाले लोग हैं ये भाड़ा बढ़ा देंगे, फ्रेट बढ़ा देंगे। अगर फ्रेट बढ़ा तो दाल चावल वाली चीज़ें महँगी हो गई, दूध महँगा हो गया, भाई फ्रेट बढ़ गया, चीज़ें महँगी हो गई, वो महँगी हो गई तो बोले दाल से बनने वाले प्रोडक्ट सेव वगैरह महँगे हो गए। अपने को तो तकलीफ ही तब होती है जब सेव के भाव बढ़ते हैं, बोलो हाँ है ना। तो ये इन्फ्लेशनरी है क्योंकि ये ओवरऑल चेन है, एक जगह कहीं टैक्स बढ़ेगा तो उसका इन्फ्लेशन पे सब दूर असर आएगा, ध्यान रखना। डायरेक्टली इन्फ्लेशन ट्रेंड बढ़ेगा, ये पहली लाइन ले लेना बस चाहो तो। वाइडर टैक्स बेस, हाँ डायरेक्ट टैक्स में तो उसी से टैक्स ले पाऊँगा जो इनकम कमा रहा है। अब अपने यहाँ मट्ठे लोगों की कमी थोड़ी नहीं है, आधा हिंदुस्तान तो मट्ठा ही है, काम ही नहीं करना पसंद कर रहे हैं क्योंकि सबको फ्री की आदत हो गई है। सारे नेता लोग पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं चुनाव के समय ये फ्री वो फ्री सब फ्री दे देते हैं। अब आप और मेरे जैसे लोग काम कर रहे हैं। अब इनडायरेक्ट टैक्स अच्छा है, इनसे कुछ तो वसूल होता है। लक्स तो गरीब आदमी भी खरीद रहा है और करीना भी खरीद रही, कम से कम दोनों जगह से टैक्स जा रहा है। तो वाइडर टैक्स बेस है, छोटे से छोटा आदमी, गरीब से गरीब, रूरल से रूरल, इससे भी है, और बड़ा से बड़ा।
सभी लोग टैक्स पे करते हैं। तो ये वाइडर इसलिए कि इसमें 99% सारी गुड्स और सर्विसेज कवर हो गई। 99% बोल रहा हूँ, बहुत कम गुड्स और सर्विस है जिनको यहाँ हमने कवर नहीं किया। तो और छोटा से छोटा आदमी से लेके बड़ा से बड़ा व्यक्ति जो भी यूज कर रहा है वो सब यहाँ पर लायबल होते हैं। तो वाइडर टैक्स बेस करीब करीब 99% बोल सकते हैं डाटा वाइज, सब कुछ ही कवर्ड है, एक आध परसेंट चीजें ही है जो अब इनडायरेक्ट में कवर नहीं है। तो टैक्स बेस बढ़ गया। अब तो आदमी कुछ भी करे, कुछ भी खाए, कुछ भी पहने, कुछ भी यूज करे, कोई भी सर्विस ले, कोई सा भी गुड्स ले, सब पे ही क्या लग रहा है, जीएसटी। फिर सोशल वेलफेयर प्रमोट होता है, ध्यान से सुनना, इसको बोलते हैं, इसको कंसेप्ट को बोलते हैं सीन गुड्स। कौन से गुड्स सीन गुड्स बोलते हैं, किसको सीन गुड्स बोलते हैं? एक तो अल्कोहल को, इसको बोलते हैं अल्कोहल को, और, अ, टोबैको ले लो, टोबैको ले लो, अल्कोहल है टोबैको, क्या प्रॉब्लम? अब हालांकि ये कंसेप्ट बेवकूफ जैसा है पर सुन लो, लॉजिक तो था इस कंसेप्ट में, पर गवर्नमेंट भी क्या है गेम खेलती। सुनो, शराब पी रहा है आदमी, पैसे दे रहा है, उस पर वो एक्साइज ड्यूटी भी पे कर रहा है। तो गवर्नमेंट का लॉजिक क्या है कि हम एक्साइज ड्यूटी बढ़ा देंगे तो शराब महंगी हो जाएगी। अभी अभी केजरीवाल ने किया था दिल्ली में, याद करो, 70% उसने एकदम से एक्साइज ड्यूटी बढ़ा दी थी शराब पे, अब शराब महंगी हो गई। गवर्नमेंट का क्या कहना है, ये सीन गुड्स हैं, खराब गुड्स बोल लो। सीन का मतलब पाप होता है, वैसे पापी वाले गुड्स हैं, तो जनता को समझा रहे हैं पाप वाले गुड्स हैं, इसीलिए हमने टैक्स ज्यादा लगा रहा है। अब जनता जिसको नशे की आदत है वो क्या कर रहा है, वो तो उस बड़े भाव में भी ले ही रहा है ना, हायर रेट पे भी परचेस कर ही रहा है। तो लॉजिक खत्म हो गया। क्या लॉजिक था उनका? लॉजिक था कि हम इनडायरेक्ट टैक्सेस से कई बार सोशल वेलफेयर करते हैं। कैसे? जब वो टैक्स के रेट हाई कर देते हैं किन गुड्स पे, हार्मफुल प्रोडक्ट पे, जैसे अल्कोहल है, टोबैको है, विमल गुटखा है, पान मसाला, इन सब पे रेट हाई है, बट गवर्नमेंट ने तो एक लॉजिक दे दिया कि हम सोशल वेलफेयर कर रहे हैं रेट बढ़ा के। गवर्नमेंट को भी मालूम है जिसको आदत है ना सुट्टे की, दारू की, वो तो कहीं से भी ढूंढ के पिएगा और कितनी प्राइस हो जाए पिएगा। तो बेसिकली ये पॉइंट यहाँ आके फेल हो गया, या यहाँ आके फेल हो गया कि हार्मफुल प्रोडक्ट्स पे रेट बढ़ा दिए, बहुत अच्छा किया था कि आदमी ना खरीदे। तो इनडायरेक्ट टैक्स से बोले हम कंट्रोल करते हैं कि इन सीन गुड्स का कंजम्पशन कम हो। अब गवर्नमेंट को भी मालूम है और आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है कि आप इस पर 100% ड्यूटी भी लगा दोगे और ये बहुत महंगा भी हो जाएगा तो भी लोग तो लेंगे, जिनको आदत है नशे की वो कुछ नहीं कर सकते। तो बेसिकली ये पॉइंट थ्योरी के लिए ही रह गया। उनने बोला जरूर कि इससे कंजम्पशन चेक होता है और गवर्नमेंट को रेवेन्यू भी मिल जाता है, तो मेरे हिसाब से पहला वाला पॉइंट बेकार है। हाँ, दूसरा वाला बिल्कुल सही है, गवर्नमेंट को पैसा बहुत मिलता है। गवर्नमेंट को पैसा जो है अभी शराब से ही मिला। लॉकडाउन में गवर्नमेंट का भरोसा सबसे ज्यादा किस पे था? ना दुकानदारों पे ना सर्विस इंडस्ट्री पे। बोले शराब बेचो बहुत पैसा आएगा। आखिरी रिग्रेसिव पढ़ चुके हो बेटा, ये एक जैसा लगेगा, अभी डायग्राम देखा था।
जीएसटी का रेट मैं अमिताभ बच्चन से भी 18% ही लूंगा और आप आ गए तो भी 18% ही लूंगा, बहुत गरीब व्यक्ति आ गया तो भी 18% ही लूंगा, मतलब मैं रेट चेंज नहीं कर सकता। तो ये कैसा है, रिग्रेसिव, कि आपकी कोई भी इनकम लेवल्स हो आपका टैक्स का रेट तो सेम होगा। रिग्रेसिव का अपोजिट होता है प्रोग्रेसिव। रिग्रेसिव का एक मतलब और हमने पढ़ लिया न्यूट्रल, एक और बोलना चाहो तो इक्वालिटी प्रमोट करता है, ऐसा बोल सकते हैं। कैसे, गरीब आदमी भी टैक्स पे कर रहा है और अमीर आदमी भी। इनकम टैक्स कैसा होता है, जिसकी ज्यादा इनकम वो ज्यादा टैक्स पे करे, ऐसा डायग्राम है ना इनकम टैक्स में। तो, तो मैं ज्यादा कमाता हूँ, मुझे अकड़ती है कि जो पैसे नहीं कमाता वो टैक्स ही नहीं देता। अब यहाँ पर बराबर हो गया हिसाब, इक्वालिटी प्रमोट करता है, ऐसा भी बोल सकते हैं, ध्यान रखना। Indirect taxes are regressive in nature, this may further increase the income disparities between rich and the poor. हालांकि ये जरूर है, अब पुअर व्यक्ति भी टैक्स पे कर रहा है तो डिस्पैरिटीज और बढ़ेंगी, ऐसा इनका मानना है। हालांकि इक्वालिटी या न्यूट्रलिटी भी तो प्रमोट हो रही है कि उसकी जेब से भी कुछ तो टैक्स वसूल कर पा रहे हैं, आया ना। और इसको इन्फ्लेशन से भी जोड़ सकते हो आप। डेली लाइफ की रोजमर्रा की चीजों पे अगर टैक्स लगता है तो गरीब आदमी भी कंज्यूम कर रहा है, रिच पर्सन भी कंज्यूम कर रहा है, तो ऑब्वियसली इन्फ्लेशन तो बढ़ेगा, टैक्स बढ़ा है इन्फ्लेशन बढ़ेगा। ये था आपके पहला question, question one, what are the features of IDT. दो एमसीक्यू करा दिए, कब से अप्लाई हुआ था, कैसा टैक्स है, तो हम बोलेंगे कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है, ध्यान रखना कंजम्पशन बेस्ड टैक्स है। ये था कुछ कहानी जीएसटी की और उसके फीचर्स। तो पहले आप ये पूरा कंप्लीट करना, फिर हम नेक्स्ट पार्ट पे जाएंगे इसके कि जीएसटी किस तरह से इंडिया में लॉन्च हुआ, इसका लॉन्च पैड क्या था, इसके बर्थ होने की, इन सब आत्माओं को मार के एक नया पुनर्जन्म देने की जरूरत क्यों आन पड़ी, वो मैंने समझा दिया, क्यों ऐसा किया गवर्नमेंट ने वो हमने लॉजिक समझा। आगे कैसे जीएसटी की प्रोसेस आगे बढ़ी, इंडिया में ये प्रोसेस कब से चल रही थी और हम कितने वाले बड़े वाले मट्ठे हैं और कितनी प्रॉब्लम जाती है हमको कोई भी लॉ बनाने में और लॉ पास करने में, ये उसकी कहानी बयां करेगा। जीएसटी लाते समय क्या-क्या दिक्कतें गवर्नमेंट को फेस करनी पड़ी। ठीक, तो इसको आप कंप्लीट कीजिएगा कि जीएसटी का लॉजिक क्या था, क्यों लाए, फिर बाकी सब बातें करेंगे कि वन नेशन वन टैक्स वो सब आएगा यहाँ पे। अरे पहले हम लॉजिक तो समझे, जैसे हमने ये लॉजिक समझा, जीएसटी की जरूरत क्या थी पहले ये समझना जरूरी है। ये क्रेडिट के कंसेप्ट से शुरू किया मैंने, ताकि आपको मैं बार बार बोलूँ कास्केडिंग इफेक्ट, कास्केडिंग इफेक्ट, अब आप मुंह देखो ये कास्केडिंग क्या होता है, मैंने पूरा समझा दिया कि गवर्नमेंट गिव एंड टेक के कंसेप्ट पे वर्क कर रही है, ध्यान रखना। अगर आप कंज्यूमर हो तो आपको कोई क्रेडिट नहीं मिलेगी, अगर आपके पास आउटपुट है पर इनपुट नहीं है तो भी क्रेडिट नहीं मिलेगी। तो क्रेडिट किसको मिलेगी, बी और सी जैसे लोगों को जिनके पास इनपुट भी है और आउटपुट भी है। चाहो तो हमेशा एक बॉक्स बना के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम, यहां से इनपुट बताएंगे और यहां से आउटपुट। डन, चलो थैंक यू।